Hello everyone, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ MHI 08 के last 5 year previous year question paper. तो जितने भी स्टूडेंट IGNOU से MA history कर रहे हैं और आप सभी सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, तो जितने भी लोगों ने MHI 08 subject को लिया है, तो आपके एग्ज़ाम के लिए आज मैं आज की क्लास में बताने वाली हूँ कि किस तरीके से MHI 08 में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहना। इससे पहले मैंने ऑलरेडी MHI 08 के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, आपको इंपॉर्टेंट ब्लॉग सब कुछ बता दिया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप MHI 08 की playlist को चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरीके से आपके जो भी सब्जेक्ट्स हैं सेकेंड ईयर के, उन सभी की playlist आपको मिल जाएगी। तो आप सारी playlist में जाकर के अपने important questions, important chapter, last 5 previous year questions paper कब कहाँ कितना पूछा जाता है, आप लोग वो सारा कर सकते हैं। ये जो डिस्कशन चल रहा है, आप किसी भी सेशन की तैयारी कर रहे हो, लाइक अगर आप जून के एग्ज़ाम देने जा रहे हो या दिसंबर के लिए एग्ज़ाम देने जा रहे हो, ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल है, क्योंकि मैक्सिमम सबसे ज़्यादा क्वेश्चन कौन से चैप्टर से और किस तरीके से पूछे जाते हैं ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। जो भी हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो। आपको हमारे चैनल पे रात के 9:30 बजे यानी 9:30 PM पर आपको हमारे चैनल पे हमेशा वीडियोस देखने को मिलेगी। तो नोटिफिकेशन आने के लिए आपको यहाँ पे बेल आइकन भी प्रेस कर लेना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। और कमेंट भी करके बताना है कि आपको आज की क्लास कैसी लगी। तो जहाँ तक आपको पता है कि हम लोग जब भी अपने एग्ज़ाम की तैयारियाँ करते हैं तो हमें कम से कम last 5 previous year question paper को देखना चाहिए, सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं आपके वहीं से आते हैं। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हो मेरे सामने जून 2017 का क्वेश्चन पेपर है। और हमें भी पता है कि IGNOU के आपके साल में 2 बार एग्ज़ाम होते हैं, एक जून में और एक दिसंबर में। तो यहाँ पर मैं आपको यहाँ इम्पोर्टेंट चैप्टर और उस चैप्टर से किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपको उसमें क्या लिखना है वो सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। अगर आप लोगों ने इतना भी पढ़ लिया, अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो तब भी आपका स्कोर अच्छा आ जाएगा, ठीक है। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में मैं यहाँ दिखाऊंगी, तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते और चलिए यहाँ तक आशा करती हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। अब अगर मैं बात करती हूँ जून 2017 में आपके जो सब्जेक्ट है history of ecology and environment in India, तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि आपके इस चैप्टर के अंदर यानी कि आपके इस बुक के अंदर आपको बात करनी है हिस्ट्री को इन्वायरमेंट से रिलेट करके, ठीक है। क्योंकि हमें भी पता है कि हम जो इतिहास को आज पढ़ते हैं सिर्फ इतिहास के ही बेस पे नहीं पढ़ते, उसको आपके इन्वायरमेंट से रिलेटेड हो, आपकी सोसाइटी से रिलेटेड हो, पॉलिटिकल से रिलेटेड हो, सबसे यहाँ पे ये सभी इंक्लूड होते हैं, तब हम इसको हिस्ट्री को पढ़ते हैं। पूरे MHI 08 में आप देखोगे कि पर्यावरण यानी आपका जो इन्वायरमेंट है यानी कि नेचर है, इसका आपके इतिहास में क्या इम्पोर्टेंट रोल रहा है, सबने कैसे इसका यूज़ करा है, वो सब कुछ हम आज की क्लास में देखेंगे। आप सभी को पता है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम होता है वो हंड्रेड मार्क्स का होता है, तीन घंटे का समय आप सभी को दिया जाता है, जिसके अंदर आप सभी को फाइव क्वेश्चंस करने होते हैं, ठीक है। और मैं आपके अपने सारी कई वीडियोस में ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन जितने भी चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हो, तो मैंने ऑलरेडी बताया था कि ट्वेंटी मार्क्स का जो क्वेश्चन करोगे आपको उसके अंदर अपने आंसर को फाइव पेजेस में कंप्लीट करना होता है, और टेन मार्क्स का अगर आप आंसर कर रहे हो तो थ्री पेजेस के अंदर आपके अपने आंसर को कंप्लीट करना है। यानी कि ट्वेंटी मार्क्स के लिए आप सभी को पता है फाइव हंड्रेड वर्ड्स और टेन मार्क्स के लिए टू फिफ्टी वर्ड्स आपको करने हैं। सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो तो ऑब्वियस है फर्स्ट ईयर में एग्जाम आप ऑलरेडी देकर आ ही चुके हैं। तो सारा कुछ मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अब बढ़ेंगे आपके क्वेश्चंस की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, जिस पहले क्वेश्चन में आप देख सकते हो, आपसे पहला क्वेश्चन हमेशा फर्स्ट ब्लॉक से ही पूछा जाएगा। आपके फर्स्ट ब्लॉक याद होगा, आपके फर्स्ट ब्लॉक में तीन चैप्टर होते हैं, ठीक है, थ्री यूनिट्स हैं। तो जो पहला क्वेश्चन ज़्यादातर आपको देखने को मिलता है कि ये लोग आपके यूनिट सेकंड से ही पूछते हैं। तो याद होगा अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस देखी होंगी तो मैंने उसमें ऑलरेडी बताया था यूनिट सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर ये यूनिट सेकंड से ही आपसे क्वेश्चंस पूछते हैं। सेकंड में भी किस तरीके से पूछते हैं वो सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आपका जो सेकंड चैप्टर है वो आपके इंडियन लैंडस्केप का चैप्टर है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादातर ये लोग पूछते हैं ट्वेंटी मार्क्स का। तो जो पहला क्वेश्चन आपको नज़र आ रहा है वो आपसे यहीं से पूछा है, describe briefly the geographical diversity of Indian subcontinent, ठीक है। तो याद रखो अगर आप जून की एग्ज़ाम की तैयारी करो चाहे दिसंबर की, आपको ये क्वेश्चन करना ही है, क्योंकि मैं ये ऐसा नहीं कहूँगी कि अगर ये क्वेश्चन जून के सेशन में आ गया तो दिसंबर में नहीं आएगा, ऐसा नहीं है, दोनों में आने के पूरे चांसेस होते हैं, ठीक है। बट ये लोग टॉपिक को बदल देते हैं, इतना ही डिफरेंस होता है। लेकिन ज़्यादातर आप देखोगे यूनिट सेकंड इनका ऑल टाइम फेवरेट है और आपसे यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन ये लोग पूछते ही पूछते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे, लेकिन अभी मैं आपको पूरे क्वेश्चंस दिखाती हूँ, फिर आपको मैं बताऊंगी किसमें आपको क्या-क्या लिखना और कैसे। सेकंड क्वेश्चन देखो, write an essay of the human nature relationship in pre industrial society. तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपकी ह्यूमन नेचर का रिलेशनशिप कैसा है प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी के समय पर, आपको उसके बारे में बताना है, ठीक है। चलिए एक एक करके मैं आपको बता देती हूँ, ऑलरेडी मैं आपके साथ डिस्कशन कर चुकी हूँ, लेकिन अब मैं आपको ये बताऊंगी कि अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया तो आपको कौन से चैप्टर से कितना और क्या लिखना है। सबसे पहले मैं आपको यूनिट सेकंड बता रही हूँ। यूनिट सेकंड मैंने आपको बताया आपके इंडियन लैंडस्केप का चैप्टर है। आपके चैप्टर का नाम क्या है, इंडियन लैंडस्केप।
यानी कि आपके जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं आपके हिंदी में होगा ये भारत का भूदृश्य, ये आपके चैप्टर का नाम है, ठीक है। आपको इसके अंदर बताना है कि हम पूरे इंडियन लैंडस्केप में, और हमें भी पता है कि आपके हमारे पूरे भारत में आपके जो लैंडस्केप हमें देखने को मिलते हैं वो कौन-कौन से तरीके के होते हैं। जैसे कि अगर मैं पहले बात करूँ, सबसे पहले आपका हिमालय आता है, ठीक है। दूसरा आप सभी को पता है हमारा आता है प्लेन। तीसरा आपको बताना है आपका होता है प्लेट्यू। इन सभी के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है इस चैप्टर के अंदर। ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी आपसे ये पूछ रहा है तो इससे रिलेटेड आपको सारा कुछ लिखना है जितने भी आपके टॉपिक में यहाँ चीज़ें दे रखी हैं, ठीक है। जैसे कि अभी मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ कि अगर हम बात करते हैं आपके, पहले मैं ये हिंदी में भी बता दूँ, हिमालय का मतलब आप सभी जानते हैं कि हिमालय को आप सभी क्या कहते हैं। हिंदी वाले स्टूडेंट और इंग्लिश के लिए हम दोनों में बात करेंगे, किसी को यहाँ कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, ठीक है। हिमालय का मतलब हिमालय होता है, सभी को मैं पता है आपको। प्लेन मतलब आपका कौन सा जो मैदान वाला एरिया होता है, ठीक है, ये सभी को पता है। और अगर हम बात करते हैं आपके प्लेटियो की, तो प्लेटियो मतलब आप सभी को पता है कि आपके पठार यानी पठारों की बात होती है। तो ये तीन आपके होते हैं क्या, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के आपके फिजिकल फीचर्स की हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये हिमालय, आपके प्लेन, आपके प्लेट्यू, इन सभी के रिगार्डिंग आपको यहाँ चीज़ें बतानी है। आज हमें भी पता है कि हमारे भारत में बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स क्लाइमेट हमें देखने को मिलता है और इतने सारे आपके लैंडस्केप हमें अलग-अलग, कहीं कुछ हिमालय वाला एरिया है, कहीं आपका मैदान वाला एरिया है, कहीं आपके पठारों वाला एरिया है, ये सारा कुछ आपको यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है। यही इनकी विशेषता है, ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी ये हम इसकी विशेषता बता रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं आपके वेस्टर्न यानी कि आपके पश्चिम और आपके ईस्टर्न यानी कि आपके पूरब वाला जो एरिया है, उस वाले एरिया में आप देखोगे आपको हिमालय माउंटेन देखने को मिलेगा। तो सबसे ज़्यादा हिमालय माउंटेन जो है आपको कौन से एरिया में देखने को मिलता है, वेस्टर्न और ईस्टर्न रीजन के अंदर। वहीं अगर मैं बात करूँ तो ये आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं आगे कि आपका वेस्टर्न और आपके ईस्टर्न पार्ट में हिमालय वाला पार्ट हमें देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करते हैं आपके साउदर्न में, तो साउदर्न एरिया में आप सभी को पता है कि आपको सबसे ज़्यादा क्या देखने को मिलता है, ये वो जगह है जहाँ पर आपके पठार होते हैं, ठीक है। आपके दक्षिण वाले हिस्से में आपको क्या देखने को मिलेगा कि वो आपके प्लेट्यू यानी पठार वाला रीजन है, जहाँ पर हम देखते हैं कि आपकी जो फर्टाइल उपजाऊ प्लेन हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारा कुछ आपको लिखना है। इसके बीच में हमें ये मैंने आपको बताया आपके मैदान ऐसे हैं जहाँ पे उपजाऊ है, जहाँ पे लोग खेती कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अच्छी खासी सॉइल आपको देखने को मिलेगी, एनिमल्स पाए जाते हैं, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है।
उसके बाद आपकी यहाँ पे हिमालय जो है इसके भी कुछ अलग अलग, यहाँ पर अगर आप देखोगे फोर रेंजेस आपको बताने हैं, उस तरीके से आपको लिखना है कि आपके जो हिमालय हैं कितने रेंजेस के होते हैं, चार, फोर, जिसमें से पहला आपका होता है ट्रांस हिमालय रीजन, दूसरा है आपका ग्रेट हिमालय रीजन, तीसरा है आपका लेसर हिमालय रीजन और चौथा है आपका शिवालिक रेंज, जो आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझा हुआ है और सुना हुआ भी है। फिर आपको इन्हीं चारों को एक्सप्लेन कर देना है कि कौन सी चीज़ क्या होती है। जैसे कि अगर मैं ट्रांस हिमालय रीजन की बात करूँ तो ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा, आपके लद्दाख में, ठीक है, आपके जस्कर में, आपके काराकोरम में। तो ये सारे माउंटेन रेंजेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपको लिखना है। और आपके काराकोरम रेंज सबसे हाईएस्ट पीक पर है, ये भी आपको पता है। हमारे भारत की सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है सभी को पता है, आपका काराकोरम रेंज है, ये आपको लिखना है। फिर आपको ग्रेट हिमालय के बारे में बताना है। ग्रेट हिमालय भी बहुत हाईएस्ट रेंज है इसकी भी। यहाँ पर बस आपको कुछ बताना है कि ये सिक्स थाउजेंड मीटर आपको देखने को मिलेगा और अगर मैं बात करूँ वन नाइन्टी किलोमीटर आपके इसके ब्रेथ देखने को मिलेगा। ये भी आपके पूरे वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक है। नाम सुना होगा आप सभी ने, माउंट एवरेस्ट जो कि आपके नेपाल में है, तो ये सबसे हाईएस्ट माउंटेन रेंज आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ आपके लेसर हिमालय की, तो इसका अगर आप लोग लिखोगे तो एट्टी से आपके हंड्रेड किलोमीटर हमें यहाँ देखने को मिलता है और एवरेज हमें कितना यहाँ पर, मतलब आपको किलोमीटर ये याद करने पड़ेंगे, इस तरीके का आपको इसके अंदर लिखना है। इसके अंदर आपके कौन से, यानी पीर पंजाब नाम सुना है, या पीर सॉरी पीर पंजल है। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ आपके धौलाधार, ये रीज़न आपके इस वाले माउंटेन रेंज के अंदर आते हैं। लास्ट है आपका शिवालिक रेंज। शिवालिक रेंज आपका 50 किलोमीटर आपको देखने को मिलेगा। इसकी हाइट आपकी 900 से 1200 मीटर हमें देखने को मिलती है। इसके अंदर अगर हम बात करें काठमांडू वैली आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आपके हरिद्वार, देहरादून, ये सारा कुछ इसी में इंक्लूड है जो आपको लिखना है। तो इस चारों को इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो ये बात हो गई आपके हिमालय की। इसी तरीके से आपको बात करनी है आपके प्लेन यानी कि आपके मैदानों की। तो ये आप बता दोगे कि ये आपके कहाँ है, इस, इसको हम क्या कहते हैं, आपके इंदस गंगा हिमालय ब्रह्मपुत्र प्लेन, ठीक है। ये सभी ने अच्छा खासा सुना हुआ है। तो यहाँ पर इसको और क्या ये, क्योंकि ये आपके भारत के सेंट्रल प्लेन में यानी सेंटर में है, ठीक है, वहाँ का मैदान का हिस्सा है, इसीलिए इसको इंदस गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन के नाम से भी आप जानते हो। इसके अंदर भी अगर हम बात करें इस प्लेन के, इस मैदान के बारे में चार हिस्से में, फोर पार्ट में बताया गया है, ठीक है। जो आपको पहला याद रखना है आपका तरेन रीजन, दूसरा आपको याद रखना है आपका बंजर रीजन, ठीक है। तीसरा अगर मैं बात करूँ तो ये आपको याद रखना है आपको भवार, और लास्ट है आपका फोर्थ का, ये नाम याद करोगे खादर। तो अगर आपने सोचा है कि आप सेकंड यूनिट करके जाना चाहते हो अपने एग्ज़ाम के लिए तो आपको ये सारी चीज़ें याद करनी ही पड़ेंगी, वरना आपके पास ऑप्शन है आप इसको स्किप भी कर सकते हो अगर आप इसको इतना याद करना नहीं चाहते तो, क्योंकि आपको दस में से कोई भी फाइव क्वेश्चन अटैम्प्ट करना है तो वो आपके ऊपर है कि कौन से कर रहे हैं और कौन से नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसी तरीके से आपको पठार यानी प्लेट्यू के बारे में भी बताना है, ठीक है। तो ये कहाँ पर है, जैसे छोटा नागपुर है आपका, आप सभी को पता है, ठीक है। छोटा नागपुर की अगर हम बात करते हैं आपके, तो आपको छोटा नागपुर प्लेट्यू सभी को पता है, चंबाल आपका रिवर है, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। वेस्ट टू ईस्ट में कौन सी महानदी जाती है, गोदावरी रिवर जाती है, कृष्णा, कावेरी, ये सारा कुछ जाता है। आपकी पेनिनसुलर प्लेट्यू की अगर हम बात करते हैं तो ये भी आपका डिवाइडेड है, ठीक है। इसको भी आप पढ़ोगे तो ये भी आपके साउथ में डिवाइड है, जिसमें आपको नाम याद रखना है आपका मालवा हुआ, बैतूल हुआ, तो इस तरीके की चीज़ें आपको इसके अंदर याद रखनी। तेलंगाना का प्लेट्यू हुआ, आपके शिलोंग का पठार हुआ, ये सारा कुछ, ठीक है। छोटा नागपुर तो बहुत कॉमन है, सभी ने इसका नाम सुना ही होगा। तो ये सारे प्लेट्यू पठार आपको देखने को मिलते हैं, ये वाला सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। तो बाय चांस अगर आप सेकंड चैप्टर करना चाहते हो तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको लिखनी होंगी और याद करनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी जो नहीं कर सकते तो वो आप इस चैप्टर को स्किप कर सकते हो, यही मैं कहना चाहूँगी। इसी तरीके से आप आगे देखो सेकंड क्वेश्चन की तरफ की मैं बात करती हूँ। आपके ह्यूमन नेचर रिलेशनशिप बताना है प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी से पहले का। तो ये वाला क्वेश्चन आप देखोगे तो ये क्वेश्चन आपके यूनिट वन से पूछा गया है, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था यूनिट वन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार दिसंबर 2022 का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था तो भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो ये जो पहला चैप्टर आपने देखा होगा, आपके चैप्टर का नाम है नेचर ह्यूमन इंटरफेस, ठीक है। यूनिट वन है आपके बुक के अंदर। तो आप इस बुक के अंदर देखोगे तो आपको इसमें बताना इस बार भी आया था। तो फर्स्ट ब्लॉक अगर आपने किया सी, अगर आपको सेकंड अच्छा नहीं लगा तो जो भी अगर सेकंड करोगे तो आपको चीज़ें याद करनी होगी, क्योंकि आप कुछ गलत नहीं लिख सकते। अगर आपको अच्छे से हो तो ही आप उस चैप्टर को करना, अदरवाइज़ आप उसको स्किप कर देना। फर्स्ट चैप्टर की अगर मैं बात करूँ, ये भी बहुत बार आता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर में भी ये पूछा गया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको चेकआउट करना। मैंने ऑलरेडी क्वेश्चन पेपर को वहाँ पे बताया हुआ है कि इस बार दिसंबर 2022 में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन आता है तो याद रखना, आपको भी पता है प्री एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से पहले जो हमारा फेज़ होता है वो आपके एग्रीकल्चर यानी आपके कृषि फार्मिंग का समय होता है जब लोग खेती करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो टाइम है। अब आपको बताना है कि उस समय आपके ह्यूमन और नेचर दोनों एक दूसरे पे कैसे डिपेंड थे, कैसे इनका रिलेशन था वो। तो यहाँ पर देखो आपको भी पता है कि स्टार्टिंग में आपकी एग्रीकल्चर की शुरुआत होती है, हमने भी पढ़ा था, वो फेज़ होता है आपका न्यूलिथिक नवपाषाण काल का समय, जब आपकी किसकी एग्रीकल्चर की शुरुआत होती है। ये सारा कुछ मैंने आपको बताया था। इसमें क्या है कि आपका वो फेज जब आपके पूरे के पूरे जो मैन हैं वो किस पे डिपेंड होते हैं, आपके नेचर पे डिपेंड होते हैं और यही आपकी प्रकृति पे डिपेंड होते हैं। और यहाँ पर पूरा का पूरा कंट्रोल आपके अब क्या है, इसी खेती पे ये लोग सारा काम करते हैं। क्यों? क्योंकि अभी तक ये हंटिंग गैदरिंग यानी शिकारी और संग्रहण और आपके पशुपालन खाना बदोशी ये लोग थे, अच्छी खासी इन्होंने नॉलेज डेवलप कर ली थी। अब इन्हें अच्छी खासी नॉलेज हो चुकी थी कि कौन से एनिमल को कौन से प्लांट को आपको डोमेस्टिकेट करना है, जिसमें आपको और एक किस काम के लिए काम आने वाले हैं, वो सारा कुछ यहाँ पर आप देख चुके हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अब इन लोगों ने ये वो फेज़ आपको पता है जब आपके सीरियल्स उगाने इन्होंने शुरू कर दिए, ठीक है। फ्रूट्स, मीट, अभी तक क्या था, रॉ फूड, कच्चा खाना खा रहे थे, क्योंकि आग का आविष्कार बेशक हो चुका था लेकिन इन लोगों को यूज़ करना अभी तक नहीं आता था, जो कि इन्होंने नवपाषाण काल के समय पर सीखा था। ये मैंने ऑलरेडी कई बार बता चुका है, लेकिन जिन्होंने नहीं पता मैं उन्हें दोबारा बता रही हूँ। तो यहाँ पे क्या है, अब आप खाना पका कर खाओगे। तो अब हम देखेंगे, अब पहले तो हम सिर्फ आपके फ्रूट्स हुए, वेजिटेबल्स हुए, मीट हुआ, सब रॉ फूड पे ही डिपेंड थे, फिशिंग कर रहे थे, फिश पे हो। लेकिन अब क्या है, अब आप कुक्ड फूड खाओगे, खाना पका कर खाने वाले हो, ठीक है। दूसरी चीज़, अब आप देखो एग्रीकल्चर की शुरुआत होने की वजह से लाइफ में बहुत बड़ा बदलाव आएगा, क्योंकि एग्रीकल्चर आप कर रहे हो उसके लिए आप जंगलों को कट करोगे, फॉरेस्ट लैंड को फार्मिंग लैंड में कन्वर्ट करोगे, तो ये सारा सारा आपका नेचर है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो मैन पूरे तरीके से आपके नेचर पे डिपेंड है। जैसे कि आपको याद होगा जब मैंने आपको कराया था कि हंटिंग और गैदरिंग, वरना MHI 01 का फर्स्ट चैप्टर आपका यही था, शिकारी और संग्रहण, सभी फर्स्ट ईयर पढ़कर आए हो, सभी ने ही इसको पढ़ा होगा। तो जब यहाँ देख रहे हो लोग जब हंटिंग गैदरिंग का काम कर रहे थे तो भी आप नेचर पे डिपेंड हो। कैसे, वो आपको साफ सीधी बात नज़र आ रही है, वही आपके प्लांट्स, वही आपके आप एनिमल, स्टोन, इवनली स्टोन यानी पत्थरों का भी आप यूज़ कर रहे हो, वो भी नेचर की दी हुई चीज़ है। तो यहाँ पर क्या स्टार्टिंग में जितने भी लोग सर्वाइव कर रहे हैं सबने नेचर का यूज़ किया और उसी के बदौलत आप इतनी चीज़ें यहाँ तक अपने लाइफ को बिता पाए हो। उसके बाद धीरे धीरे फिर खेती की शुरुआत होती है, तब बड़ा बदलाव आता है, क्योंकि अब आपको देखने को मिलेगा कि आपकी सोसाइटी बनती है, समाज बनता है, ठीक है। तो ये फेज़ होगा कि वो टाइम होता है जब फूड प्रोडक्शन होगा, ठीक है। फूड प्रोडक्शन यानी अब आपने खेती करने की शुरुआत कर दी है, अलग अलग चीज़ें उगाई जाएंगी आपको।
ये सारा कुछ आप इस समय आप देख रहे हो। ये सब कुछ आपको इसमें लिखना है कि ये तो तब है जब आपकी इंडस्ट्री नहीं आई थी, ठीक है, तब आप पूरे के पूरे एग्रीकल्चर पे डिपेंड थे, पूरे के पूरे अलग अलग तरीक़ों की फसल उगाई जा रही थी, ये सब आप कुछ बताओगे। और प्री एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से पहले हमें वो पता है ये वो फेज़ है जब हमारी सभ्यता यानी सिविलाइजेशंस बनी थी, लोगों ने सेटल होना शुरू किया, लोगों ने अलग अलग तरीके के टूल्स यूज़ करे, आपके ब्रोंज टूल कांस्य का, इससे पहले हमने देखा था आपके कॉपर यानी आपके ताम्र युग का यूज़ किया था, इससे पहले हम पत्थरों का पाषाण के टूल्स के उपकरण के यूज़ हम कर रहे थे। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। तो मेटल का यानी धातुओं का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल का है, क्योंकि जैसे जैसे ये डेवलप हुआ गया तब जाके आपका एग्रीकल्चर, आपकी खेती अच्छी हुई और प्रोडक्शन अच्छा हुआ तो आपका काम अच्छा हुआ, तो जिससे आप ये सिविलाइजेशन सभ्यताएं भी बना चुके हो। ये सब मैं पहले कई बार बता चुकी हूँ, अगर आपने ये सब पे वीडियोज़ नहीं देखी है प्लेलिस्ट को उठाइए, चेकआउट कीजिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखोगे एग्रीकल्चर डिफ्यूज़न इन इंडिया का मतलब बताना है। Substantiate your answer with appropriate with example. अगर मैं बात करूँ तो ये चैप्टर सभी को पता है कि ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। तो ये वाला जो आपका क्वेश्चन नज़र आ रहा है ये आपका यूनिट नाइन से दिया हुआ है, ठीक है। आपको ये यूनिट नाइन आप देखोगे तो ये यूनिट नाइन आपके agriculture agriculture diffusion in India का है, याद रखना। जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं आप यूनिट नाइन को चेकआउट कर सकते हो। अब देखो अगर ये क्वेश्चन आता है तो क्या आपको लिखना होता है, ये वो फेज़ है जिसमें हम हड़प्पा के बारे में बताते हैं, ठीक है। हड़प्पा के साथ साथ आप किसके बारे में बताओगे, पोस्ट हड़प्पन पीरियड के बारे में, यानी बाद में जो आपकी एम्पायर्स बने हैं ना वो सारा कुछ हम बताएंगे। और हमने पूरी हिस्ट्री इतिहास पढ़ते हुए आ रहे हैं, हमें सबको पता है कि ये सारे के सारे आपके एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड होते हैं। और जब इन सभी को खेती करनी तो ये सारे ऐसी जगह जाके सेटल होंगे जहाँ पर आपकी लैंड उपजाऊ हो, फर्टाइल लैंड हो, तभी आप सेटल होगे। तो ये सारे, क्योंकि अब आप राइस कल्टीवेशन कर रहे हो, है ना, चाहे वीट उगाओगे, बार्ले उगाओगे, कुछ भी उगाओगे, उसके लिए आपको लैंड अपनी फर्टाइल चाहिए। और अब वो ये टाइम आएगा कि उसके लिए देखो इसमें तो आपका ब्रोंज यानी कांस्य का यूज़ कर रहे हो, लेकिन ये वो टाइम है जब आपने आयरन के हथियारों का, आयरन्स के उपकरण का यूज़ करना शुरू कर दिया था, लोहों का, ठीक है। और ये बहुत अच्छा रहा जिससे आपकी सोसाइटी में बहुत अच्छा खासा विकास हुआ, डेवलपमेंट हुआ। ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी जानते हो, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। हड़प्पा का फेज सब कुछ जानते हो कि यहाँ पर आपको पच्चीस सौ ईसा पूर्व का टाइम पीरियड है। यहाँ पर जो आपके गैंगेटिक प्लेन के पास लोग आकर सेटल हो गए, लोगों ने अब खेती करनी करी, यहाँ पे शहर बनाया, ठीक है, कैसे गांव से आप शहर की तरफ आए, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे लिखना है। इस समय के लोगों ने सबसे पहला धातु जो यूज़ किया था वो आपका क्या था, कॉपर यानी तांबे का। फिर ये हड़प्पा वो फेज़ है जब आपने ब्रोंज यानी आपके कांस्य का यूज़ करना शुरू करा था। और ये सारा कुछ आपको यहाँ पे लिखना है। धीरे धीरे इन्होंने कौन से जानवरों को पालतू बनाया था, काऊ हुए, बफेलो हुआ, शिप हुआ, गोट, पिग, ये सारा कुछ आप जानते हो। तो यहाँ पर हमने देखा कि इन लोगों ने जानवरों को पालतू बनाया था, तो अलग अलग लोगों को अलग जगह पे सबने डोमेस्टिकेशन की। जैसे आपको पता है डेजर्ट वाले एरिया में अगर हमें किसी एनिमल को डोमेस्टिकेट करना है तो सबको पता है कि वो क्या हो गए, आपके कैमल, ठीक है। इजिप्ट में, मिस्र में आप सभी जानते हो वहाँ पे आपके डोंकी को पालतू बनाया गया था, ठीक है। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। देखो यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताती हूँ, आपके एग्जाम में ना जैसे एक बार तो ये क्वेश्चन आता है, कभी-कभी ये आपसे यहाँ पे इस बार 2000 दिसंबर के 22 में यही क्वेश्चन पूछा था। आपको बताना है सेकंड अर्बनाइजेशन के बारे में, यानी दूसरा शहरीकरण के बारे में। कई बार बहुत सारी वीडियोस में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप सभी को दोबारा अगर मैं बताऊँ तो याद रखना, दूसरा अर्बनाइजेशन आपकी कब से शुरुआत होती है, जब से आपका एम्पायर यानी कि साम्राज्य बनता है। पहला अगर अर्बनाइजेशन की मैं बात करूँ तो आप सभी को पता है इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी की सभ्यता जब आपकी शुरू होती है वो आपका पहला शहरीकरण होता है। लेकिन दूसरा अगर हम बात करेंगे ना आपके महाजनपदास मगध, यहाँ से आपका सेकंड वाला फेज शुरू होता है। तो याद रखना अगर आपके एग्जाम में सेकंड अर्बनाइजेशन दूसरा शहरीकरण आया तो आपको इसमें बताना है कि आपके ये वो फेज है जब लोगों ने आयरन टूल्स यानी लोहे के उपकरण का यूज़ करना शुरू करा, खेती इससे और अच्छी हुई, आपका उत्पादन अच्छा खासा, प्रोडक्शन बहुत अच्छा खासा हुआ, जिससे अब आपके एम्पायर्स बने। अभी तक सिविलाइजेशन सभ्यता थी, लेकिन अब आप क्या बना रहे हो, पैलेसेस, महल। ये वो टाइम है जब हमें मोनार्की सिस्टम यानी कि आपका राजतंत्र देखने को मिलता है। तो ये सारा कुछ आपको इस फेज के अंदर लिखना है। खेती की शुरुआत हुई, आप सभी को पता है कि अब जब खेती यहाँ हो रही थी तो लोगों ने क्या बनाने शुरू करे थे, आपके बर्तन, पोट्री बनानी शुरू करी थी। लोगों ने वीविंग, बुनाई करना शुरू कर दिया था। पोट्री में भी अब थोड़ा सा चेंजेस आएगा, पहले सिर्फ नॉर्मल आपके मिट्टी के बर्तन थे, लेकिन अब उसने उन्होंने इसको पेंट करा, डेकोरेट करा था, अपनी कुछ ना कुछ चीज़ें उसमें लिखी थी, ब्लैक कलर का किया था, ब्राउन कलर किया था, अपनी कुछ चीज़ें जो भी उसमें लिखी थी वो सारा कुछ उसके अंदर अब हमें देखने को मिलता है। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव कई बार बताया है, हंड्रेड परसेंट बार बार नहीं, कई बार बता रही हूँ आपसे। ये वाटर और फॉरेस्ट रिसोर्स बार बार ज़रूर पूछे थे और आपके में भी ज़रूर आएगा, चाहे आप जून के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो चाहे आप दिसंबर की, ठीक।
देखो आपका जो एक वाटर रिसोर्स और एक आपका फॉरेस्ट रिसोर्स, ये आपके दो यूनिट में, ठीक है। एक वाटर रिसोर्स का चैप्टर है आपका यूनिट ट्वेल्व और एक है आपका यूनिट ट्वेंटी वन। फॉरेस्ट रिसोर्स की अगर मैं बात करूँ, एक है आपका यूनिट थर्टीन और एक है आपका यूनिट ट्वेंटी। लेकिन चेंजेस क्या आएगा, वाटर रिसोर्स अगर आपके पहले से आया, देखो इन दोनों में फ़र्क क्या है। एक ये वाला जो फेज़ आप देख रहे हो पीछे वाला, ये आपका कॉलोनियल का फेज़ है, यानी Modern History के टाइम का बताना, उपनिवेश का टाइम पीरियड आएगा वो, तो वो आपके क्वेश्चन में नज़र आ जाएगा कि इन्होंने आपसे कौन सा पूछा है, ठीक है। तो अगर इन्होंने आपसे, और जो ये पहला वाला ना यूनिट ट्वेल्व और थर्टीन, ये आपका वही एंशिएंट मेडिएवल का पीरियड है, उसके समय पर आपका ये कैसा था ये बताना है। अगर इन्होंने, अगर आपसे वाटर यहाँ से पूछा है तो ये कॉलोनियल का फॉरेस्ट पूछेगा, अगर इसने कॉलोनियल का वाटर पूछेगा तो फॉरेस्ट का ये पूछेगा। लेकिन हंड्रेड परसेंट है कि फॉरेस्ट से और आपके वाटर से एक एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो मैं यही चाहूँगी कि आपको यूनिट ट्वेल्व, यूनिट ट्वेंटी वन, यूनिट थर्टीन, यूनिट ट्वेंटी को बहुत अच्छे तरीके से करके जाओ। यहाँ से दो क्वेश्चन आपको नज़र आएंगे, फोर्टी मार्क्स आपके हाथों में। सारा पढ़ने से अच्छा उतना पढ़िए कि जितना भी पढ़ रहे हैं आप अच्छा स्कोर कर पाएँ, ठीक है। वाटर रिसोर्स की बात कर रही हूँ, write a note on the water resources and traditional practice of water conservation, क्योंकि आप सभी को पता है हमारे धरती पे कितना पानी है और यहाँ पर आपको पानी का संरक्षण यानी सेव करना है, तो उसके लिए हमारे भारत ने हिस्ट्री के बेस पर बात करनी है। पहले तो आपको इतिहास के समय पर किसने कैसे पानी का संरक्षण, पानी को कंजर्व करने के लिए क्या और कैसी कैसी चीज़ें बनाई हैं। तो अगर मैं बात करूँ आपके वाटर रिसोर्सेज का जो चैप्टर है ये आपका यूनिट ट्वेल्व है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यूनिट ट्वेल्व आपको देखो इसके अंदर क्या क्या लिखना है। देखो वाटर रिसोर्स अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो आपको ये बताना है, पहले तो वाटर रिसोर्सेज आपके पास कितने कितने और क्या है। आप, आपको भी पता है पूरे सेवेंटी फाइव परसेंट आज हमारे लैंड पर जो है वो पानी से कवर अप है। पहले तो आपको ये इंट्रोडक्शन में बताना है किस किस से कवर है, वही आपके रिवर्स, आपकी नदियाँ हुई, ठीक है, आपके लेक्स हुए, ठीक है, आपके पॉन्ड्स तालाब हुआ या आपके ओशंस हुए, ये सब चीज़ों से हमें देखने को मिलता है। सेवेंटी फाइव परसेंट पानी हमारे लैंड पर हमें देखने को मिलता है, जिसमें से हमें पता है कि आपके नाइन्टी सेवन परसेंट तो ऐसा पानी है जो कि क्या है आपका सी वाटर है, ठीक है, नमक का पानी जो हमारे किसी भी काम का नहीं है। दूसरी चीज़ आपको ये लिखना है कि बाकी का जो बचा हुआ पानी है वो आपके क्या होता है, ग्लेशियर का पानी, जो कि आपके किसी भी काम का नहीं है। सिर्फ एक परसेंट ऐसा वाटर है जो आप यूज़ कर सकते हो, सिर्फ यूज़ करने के लिए वाटर एक परसेंट है हमारे लैंड पर, ठीक है। किसके फॉर्म में, वही आपकी नदियों के फॉर्म में हुआ, आपके तालाब के फॉर्म में हुआ, है ना, आपके लेक्स के फॉर्म में हुआ। तो ये सिर्फ ओवरऑल सोचो, इतना पानी होने के बावजूद हम जो पानी यूज़ कर सकते हैं वो सिर्फ एक परसेंट है। तो ये आपको यहाँ लिखना है, इसलिए पानी को कंजर्व करने के लिए यानी पानी को बचाने के लिए कहा जाता है। ये सारी चीज़ आप जानते हो, तो ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। तो उसके बाद आपको याद होगा सिविलाइजेशन, सभ्यता कैसी बनी थी और क्या पर्पस था। तो ये वाला चैप्टर नहीं पढ़ा तो जाकर के प्लेलिस्ट को उठाना और चेकआउट करना, उसमें मिल जाएगा, जिसमें मैंने आपको बताया था कि सभ्यता बनी थी तो यहाँ पर सारे ऐसी जगह सेटल हुए थे जहाँ पर आपकी नदियाँ हों आसपास, क्योंकि जहाँ नदियाँ होंगी वहीं के आसपास की लैंड आपकी फर्टाइल यानी कि उपजाऊ होगी। तो आपको यही बताना है कि आपके इजिप्ट हुआ, आपके हड़प्पा हुआ, आपके मेसोपोटामिया हुआ, आपके चाइना, कौन-कौन सी नदियों के पास सेटल हुए थे, वो सारा कुछ यहाँ पर आप लोग लिख देना। इजिप्ट का सभी को पता है, ये नील रिवर के पास, ये आपके सिंधु रिवर के पास, ये आपके यूफ्रेट्स और आपके टिग्रिस के पास, और ये आपके हुआंगहू यानी कि आपके येलो नदी, पीली नदी के पास ये सेटल हुआ था। ये नदियों के नाम आपको लिखना है इस वाले चैप्टर के अंदर, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना है। पानी को कंजर्व करना है। आपके Ancient history यानी प्राचीन इतिहास के समय पर हमें बहुत सारे साहित्य, एंशिएंट लिटरेचर मिले कि हाँ कुछ चीज़ें ऐसी हुई थी। पानी कंजर्व करना यानी पानी को सेव करना, बचाना हमारा आज हर एक जगह बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि बहुत ही अब पानी को कंजर्व करोगे तो अब इन लोगों ने क्या करे थे, कुएँ बनवाए थे। आपके पास्ट हिस्ट्री पढ़ रहे हैं इसलिए उसके रिलेटेड भी आपको चीज़ें यहाँ लिखनी है। डिगिंग कराई गई थी यानी कुएँ बनाए गए थे ताकि आप पानी को सेव कर सको। तो आप हड़प्पा सभ्यता के टाइम पर देखोगे आपको हर एक घर के बाहर कुएँ, वेल्स देखने को मिलते हैं कि हमें अब आप क्या देखोगे, कुएँ आपको हर जगह देखने को मिलते हैं, टैंक आपको देखने को मिलते हैं, यानी पानी को सेव तो भाई किया गया है, ठीक है। इसी तरीके से वैदिक पीरियड के टाइम पर भी देखोगे आपको सारा कुछ लिखना है। वैदिक टाइम पर भी हमने देखा, जैसे कि आपने टर्म सुना होगा खानित्रिमा, या आपकी आर्टिफिशियल वाटर है, क्योंकि हम मैंने आपसे पहले कहा था, ये ऋग्वेद में इसका मेंशन है, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि हम हर वक्त आपके नेचर पे डिपेंड नहीं रह सकते, हमें आर्टिफिशियली वाटर का यूज़ करना ही पड़ता है इरिगेशन सिंचाई के समय पर, वो सारा कुछ लिखना है। फिर सबसे इम्पॉर्टेंट सबने पढ़ा हुआ है, आपके मौर्यंस के समय पर आपके अशोक ने क्या करा था, सुदर्शन लेक बनवाया था, उसको रिपेयर करवाया था, तो ये भी आपको लिखना है इसके अंदर, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर लिखनी है। ये सब कुछ मैंने डिटेल में करा दिया है, बाकी मैंने आपको आइडिया दे दिया कि किस में क्या करना है। अगर आप ये सब कुछ डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो मैं आप जितने भी मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, PAID Classes यहाँ पर अवेलेबल है, जहाँ पर मैं आपको डिटेल में सब कुछ कराती हूँ। इसमें रिकॉर्डिंग क्लासेस अवेलेबल है, पीडीएफ भी आपको मिलेगी, चाहे आप इंग्लिश मीडियम को चाहे हिंदी मीडियम के हो, और किस तरीके से लिखना है, कैसे लिखना है, वो सब कुछ मिलेगा। तो अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है तो आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। सिर्फ WhatsApp कॉल नहीं करना, कॉल अगर आप लोग करेंगे भी तो रिसीव नहीं होगा, तो आपको सिर्फ इस पे WhatsApp कॉल के थ्रू आप अपने PAID Classes से रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन ले सकते हो कि क्या क्या चीज़ें है क्या नहीं। तो बिना लेट करे, क्योंकि टाइम आपके पास कम है, डेट शीट आ चुकी है, कुछ समझ नहीं आ रहा, बाकी मैं आपको आइडिया दे ही रही हूँ। तो PAID Classes के लिए इनरोलमेंट करा सकते हैं। ट्रिपल एट टू वन नाइन सिक्स नाइन एट जीरो ये नंबर है, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करोगे उसमें ये नंबर आपको मिल जाएगा। बाकी की इन्फॉर्मेशन यहाँ से ले सकते हैं। जो भी चैनल पे नए हो टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए, दोनों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। एक आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो उससे रिगार्डिंग आप वहाँ पे मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। दूसरा, जब भी चैनल पे वीडियोस आती है उसका लिंक और बाकी की जो भी पीडीएफ्स होती है वहाँ पर अपलोड किया जाता है। तो बाकी की और जितनी भी IGNOU की MA history की playlist है सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जो भी वीडियो, जैसी भी वीडियो देखनी है, हर एक चीज़ें अवेलेबल है, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो IGNOU के सोर्स से पढ़ते हैं, तो वो आपके भी काम आने वाला है। तो ये सारा वाटर के बारे में आपको इसके अंदर लिखना है। आपके चोला एम्पायर के बारे में भी आपको बताना है कि इन सभी ने इसमें डैम्स भी बनवाए थे, किसने क्या करा था, ये सब आपको इसके अंदर लिखना है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ेंगे फॉरेस्ट रिसोर्स के बारे में। फॉरेस्ट रिसोर्स आपका compilation agrarian resource example with explain करना है आपको एग्जाम्पल, वो भी आपके भारत के बारे में। तो यहाँ पर भी देखो साफ सीधी बात नज़र आ रही है, ये भी आपका यूनिट थर्टीन ही है फॉरेस्ट रिसोर्स। ऐसा क्यों? अगर जब आपके क्वेश्चन में आपके फॉरेस्ट या वाटर रिसोर्स के साथ कॉलोनियल वर्ड को जब ये ऐड करेंगे तो समझ जाना ये आपसे यूनिट ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बट यहाँ पर देखो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, तब आप समझ जाना ये यूनिट ट्वेल्व और यूनिट थर्टीन है, जिसमें आपको पूरे एंशिएंट मेडिवल के टाइम का बताना है, मॉडर्न का नहीं बताना है। जब मॉडर्न का कॉलोनियल वर्ड आएगा तब आपको उपनिवेशवाद यानी आपके कॉलोनियल से रिलेटेड आपको चीज़ें बतानी, तब में और अब में डिफरेंस है दोनों आंसर में, ये याद रखना। फॉरेस्ट रिसोर्स की अगर हम बात करते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हमने बोला, ये सभी को पता है कि ये आपका एक रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, ठीक है, यानी कि ऐसा रिसोर्स जो आप दोबारा से रिन्यू कर सकते हो, दोबारा से इसको बना सकते हो। और अभी तक हमने देखा कि हम जब से हिस्ट्री पढ़ रहे हैं सारे के सारे लोग आपके फॉरेस्ट पे टोटली डिपेंड है, ठीक है, चाहे आपके ह्यूमन बींग्स हो या फिर आपके एनिमल्स हो, सारे के सारे आपके जंगलों का यूज़ पूरे तरीके से करते हैं। ये सारा आपको इसके अंदर बताना है, ठीक है। जब से हमारी आपकी स्टोन एज पाषाण काल का समय शुरू हुआ है तो हमने देखा लोग कहाँ रहते थे, जंगलों में ही रहते थे। हंटिंग गैदरिंग कर रहे हो आप, शिकार कर रहे हो, वो भी जंगलों में कर रहे हो, ठीक है। आप गैदरिंग का काम कर रहे हो, फ्रूट्स वेजिटेबल, वो भी आप फॉरेस्ट से ही ले रहे हो। तो चाहे आप शेल्टर हो, कहीं भी रुक रहे हो, तो भी आपने फॉरेस्ट का पूरे तरीके से उपयोग करा है। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना होगा, ठीक है। हमें उस टाइम पे यहाँ पर थर्टी थाउजेंड स्पीसीज हमें देखने को मिलते हैं आपके पौधे यानी प्लांट्स के, ये आपको लिखना है।
ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के बारे में बताना है इस समय पे, क्योंकि आपने जंगलों का पूरा का पूरा उपयोग करा है, तो इस हड़प्पा के समय का वो टाइम जब आपके लोगों ने घर बनाने शुरू करे थे तो उन्होंने लकड़ियों का यूज़ करा। अब ट्रेड आप कर रहे हो तो ट्रेड करने के लिए आपको शिप या बोट की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये जब बनाओगे तो भी आप लकड़ियों का यूज़ करोगे। इट मीन्स इन सभी ने अच्छा खासा आपके फॉरेस्ट का पूरा का पूरा उपयोग करा गया है। वैदिक पीरियड में फॉरेस्ट के लिए जो टर्म दिया गया है वो अरण्य वर्ड दिया है, जो आपको लिखना है या याद करना है। ठीक है, आपके वैदिक साहित्य मतलब आपको ना हर एक टॉपिक, आपका स्टोन एज हुआ, आपका इंडस वैली का हुआ, आपका वैदिक हुआ, आपको सारी चीज़ें उस पर लिखनी है और सबके बारे में बताना है। ठीक है, आपके मौर्यंस के बारे में ज़रूर लिखना। कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो आपके मेगस्थनीज की इंडिका, ये एक इम्पॉर्टेंट सोर्स है जिसके अंदर मौर्यन के बारे में सारा कुछ बताया जाता है कि इन लोगों ने कौन सी चीज़ यूज़ करी थी क्या। जैसे कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में आपके ये बताया गया है कि आपके मौर्यन के समय पे इन्होंने सैंडलवुड, सैंडल की लकड़ियाँ, आपके एलोवेरा की लकड़ियाँ, ये सारी चीज़ें यूज़ करी थी उस समय पर। तो यानी कि धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़ने पर आज हम अपने फॉरेस्ट को क्या कर रहे हैं, यानी डिफॉरेस्टेशन आपको देखने को मिलेगा। आज जो हम पूरा जीवन अपने इस नेचर से ही चला रहे थे, इसी से हमारा पूरा लाइफस्टाइल चल रहा था, आज हमारी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है जिसकी वजह से हम इन्हीं को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये सारा कुछ आप यहाँ देखोगे, क्योंकि देखो पॉपुलेशन बढ़ेगी तो फॉरेस्ट प्रोडक्ट की डिमांड भी बढ़ती ही जाएगी, तो आप यूज़ भी करोगे फॉरेस्ट को कट करके फार्मिंग लैंड में या, या फिर अपना हाउस बनाओगे या पेस्चर लैंड बनाओगे, लेकिन आज हम इसी का नुकसान कर रहे हैं। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। क्लियर हो गया? ये जितने क्वेश्चन यहाँ मैंने आपको दिखाए हैं, हंड्रेड परसेंट की पूरी गारंटी कि यूनिट टू, यूनिट वन आपका ये, इसकी जगह मैंने आपको बता दिया सेकंड अर्बनाइजेशन भी पूछा जाता है, दूसरा शहरीकरण, वाटर और फॉरेस्ट रिसोर्स हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप देखोगे कंजर्वेशन आपको बताना है कि कैसे आप पर्यावरण को सेव करना है, तो इंडियन ट्रेडिशन आपको देखने को मिलेगा। कई बार मैंने जब आपको प्रीवियस वीडियोस देखोगे तो मैंने ऑलरेडी बताया था कि यूनिट सिक्सटीन ज़रूर करके जाना, छोड़ना मत, चाहे आप जून की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो चाहे आप दिसंबर की, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार भी इन लोगों ने आप लोगों से पूछा था कि आप अपने जंगलों को यानी अपने एनवायरनमेंट को कैसे कंजर्व, कैसे उसका संरक्षण कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो, वो सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना होता है। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी अभी क्या बता दिया कि यहाँ पर लोग क्या हैं अपनी, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, अपनी नीड के अकॉर्डिंगली फॉरेस्ट को कट कर रहे हो, लेकिन आप अब अपने एनवायरनमेंट का नुकसान कर रहे हो, तो आपको एक, एक टाइम पे हुआ कि अब हमें उसको सेव करने की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारा कुछ आपको इस वाले चैप्टर के अंदर बताना है, ईजिली से आप लोग बता सकते हो, ऐसी कोई बात है नहीं। जैसे कि आपके वेद हुए, उपनिषद हुए, आपका पुराण हुआ, इसके अंदर आपके जितने भी पेड़ पौधों के बारे में अच्छा खासा एक्सप्लेन कर रखा है। मौर्यन एम्पायर तो ज़रूर आपको लिखना है कि अशोक जो है इन्वायरमेंट से बहुत प्यार करते थे, उनका ज़्यादा अट्रैक्शन था, तो उसके लिए इन्होंने याद करो इन्वायरमेंट, आपके अभिलेख इंस्क्रिप्शंस भी देखो, इसलिए पिलर्स पे, रॉक्स पे, इन सब पर अपनी चीज़ें करवाई थी, ठीक है। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें आपको इस वाले चैप्टर के अंदर बताना है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नेचुरल रिसोर्सेज का, ये भी इम्पॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है, जो कि आपका यूनिट 18 है, जो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ठीक है। इसको कर लेना। ये देखो आया ना आपका फॉरेस्ट रिसोर्स का कॉलोनियलिज्म वर्ड आया, तो समझ जाना कि यूनिट 20 आपसे पूछा जा रहा है। अब मैं ये वाला फॉरेस्ट आपको बताती हूँ कि इस वाले फॉरेस्ट में और उस वाले जंगल में जो क्या था, क्या डिफरेंस था और आपको क्या क्या लिखना था। वीडियो पसंद आ रही लाइक शेयर कर देना, बाकी और अच्छे तरीके से डिटेल में तो वो आप लोग क्लासेस लेंगे, बट ये है कि मैं भी आपकी इतनी हेल्प कर दे रही हूँ कि आप लोगों को एक आइडिया हो जाए कि एग्जाम में किस तरीके से करोगे। जब आपका कॉलोनियलिज्म उपनिवेशवाद का फॉरेस्ट रिसोर्स आएगा तो इसके अंदर आपको प्री कॉलोनियल के बारे में बताना है और आपके कॉलोनियल पीरियड के टाइम का बताना है, ठीक है। दोनों में अलग अलग फ़र्क है। प्री कॉलोनियल में याद रखना ये वो समय है जब 500 बीसी से लेकर के, यानी 500 ईसा पूर्व से लेकर के 300 ईसा पूर्व का वो टाइम पीरियड है। इसके अंदर आपको बताना है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर का काम करते थे, पूरे आपके उत्तर भारत नॉर्थ इंडिया में फैला हुआ था, ठीक है। सारे लोग इसी वजह से नदी के पास जाके सेटल होते क्योंकि सबको खेती का काम करना था। इसके अंदर आप मौर्यन हुए, आपके कुषाण हुए, चालुक्य हुए, आपके चोला हुए, ये सभी कुछ आपके नॉर्थ और साउथ में सबसे ज़्यादा पावरफुल रहे। ये सारा कुछ आपको लिखना है। इन सभी ने आपके जंगलों का अच्छा खासा यूज़ करा था क्योंकि इन सभी ने अपने घर बनाए थे, तो घर भी लकड़ियों का, वुड का बनाते थे। फर्नीचर बनवाने के लिए भी लकड़ियों की नीड होगी, ठीक है। ट्रेड करोगे, शिप और बोट के लिए भी लकड़ियाँ बनाओ का यूज़ करोगे, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर करना है। दिल्ली सल्तनत का टाइम का आपको बताना है। दिल्ली सल्तनत की जब यहाँ पे आए तो इन्होंने भी अच्छा खासा फॉरेस्ट का डिमांड तब भी था, तो इन लोगों ने भी फॉरेस्ट का रिसोर्स बहुत अच्छा खासा अपने टाइम पर यूज़ किया था, क्योंकि उस समय पर भी बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन आपकी बढ़ रही थी। तो फॉरेस्ट से आपका चाहे लकड़ी हुए, चाहे आपके फ्रूट्स हुए, वेजिटेबल्स हुए, आपके फ्यूल हुए, इन सभी की डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ने लगी थी। लोगों ने अब टिम्बर का क्वालिटी की भी डिमांड करनी शुरू करी, क्योंकि मैंने आपको भी बताया आपकी बोट, आपके ब्रिज, आपके हाउसेज, चैरियट्स, बिल्डिंग, कार्ट्स, ये सब कुछ बनाने के लिए इन लोगों ने सभी का बहुत तेज़ी से उपयोग किया। ये सब कुछ प्री कॉलोनियल में लिख देना। कॉलोनियल फेज में आपको क्या करना है, यहाँ पर अब आए आपके ब्रिटिशर्स, क्योंकि अब तक सिर्फ आपके कुछ ट्राइबल ग्रुप्स आपके जो किंग्स, रूलर, छोटे छोटे ग्रुप्स, तो ये सारे लोग जंगलों का यूज़ कर रहे थे। अब आए थे आपके अंग्रेज, तो अंग्रेज भी अपने भारत में आए हैं तो ये भी तो अपने डिमांड को अपनी फुलफिल करेंगे। तो यहाँ पर अब ये आते हैं और ये अपनी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। ये अब ट्रेड करेंगे, ये व्यापार करेंगे, ये अब इंडस्ट्री ओपन करेंगे, तो उसके लिए भी फॉरेस्ट का यूज़ इन्हें चाहिए ही चाहिए। तो यानी कि इन लोगों ने भी शिप बनाई थी, आपकी बिल्डिंग बनाई, इंडस्ट्री बनाई, इन सभी के लिए टी, कॉफ़ी, रबर का प्लांटेशन हुआ, तो इन सभी के लिए इन्होंने भी अच्छा खासा फॉरेस्ट का यूज़ करा ही था। बाद में सभी को पता है कि यहाँ पर इन्होंने आपके पहला इंडियन फॉरेस्ट एक्ट भी किया था, जहाँ पर जंगलों में जाना इन्होंने पाबंदियाँ लगा दी थी 1865 में। आपके जो फॉरेस्ट में ट्राइबल ग्रुप्स रहते थे उनको बाहर कर दिया और बिना ब्रिटिशर से पूछे फॉरेस्ट की एक भी चीज़ों का यूज़ आप नहीं कर सकते थे। ये सारा कुछ इसमें आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये नहीं है कि यहाँ पर भी फॉरेस्ट को कोई नुकसान नहीं हुआ, अच्छा खासा, बस यहाँ पर ये हुआ आपके अंग्रेज़ों ने इसका अच्छा खासा यूज़ किया और हमारे इंडिया का जो इन्वायरमेंट है उसको ख़राब किया था, क्योंकि अब ये अपनी नीड, अपनी ज़रूरतों के लिए आपके जंगलों का यूज़ कर रहे हैं। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, बार बार बोल रही हूँ। आगे चलेंगे, यूनिट ट्वेंटी थ्री, इसको तो करके ही जाना, बिल्कुल छोड़ना नहीं है। बायोडाइवर्सिटी बिल्कुल नहीं छोड़ना, ये मैं चाहे मेरी क्लासेस के जितने भी स्टूडेंट हैं उनसे भी कहती हूँ, आपसे भी कह रही हूँ और आगे जितने आएंगे सबसे कहूँगी। बायोडाइवर्सिटी आपको पता ही है, आपके सब कुछ, आपके प्लांट, एनिमल, ह्यूमन बीइंग, जो भी आपके एनवायरनमेंट के आसपास सब रहते हैं, सब कुछ आपके बायोडाइवर्सिटी के अंदर आते हैं और सब एक दूसरे पे डिपेंड है, ये भी आप जानते हो। प्लांट पे आपके चाहे एनिमल हो, ह्यूमन बीइंग, वो डिपेंड है, आपके ह्यूमन बीइंग एनिमल पे डिपेंड है, प्लांट, यानी सब एक दूसरे पे, यानी फूड चेन सभी ने पढ़ा है। ओवरऑल आपको सारा कुछ यही बताना है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, बायोडाइवर्सिटी में आपको ये बताना है कि अब आप चीज़ों को सेव करने में लगे हो तो कंजर्वेशन, संरक्षण के लिए आपकी बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए गए हैं, नेशनल पार्क्स बनाए गए हैं, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना है। आज हम देखें हमारे भारत में कुल पैंसठ हज़ार स्पीसीज़ आपको जानवरों के देखने को मिलते हैं। ये सारा कुछ आपको अपने इस क्वेश्चन के अंदर लिखना है, जिसमें से आपके bird species, insect, reptiles, mammals, ये सारी स्पीसीज आपको देखने को मिलती हैं। तो आज हमारे को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है प्रेजेंट टाइम में भी कि हम अपने बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर सके, सेव कर सके। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। सेव करने के लिए मैंने जैसे कि आपको बताया बहुत सारी कमिटीज़ बनाई गई थी, जैसे कि अगर मैं बताऊं आपकी बिश्नोई कमेटी बनाई गई, आपकी महिला मंडल आपको देखने को मिलेगा, ये बनाया गया सबको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। आपके मैं नेक्स्ट अगर बात करूँ आपके धन नवधान्य बनाया गया, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ आपका नेचर कंजर्वेशन सोसाइटी बनाई गई। तो ये सारा कुछ बनाया गया था ताकि आप चीज़ों को सेव कर सके, बचा सके, क्योंकि आज ऐसा हो गया कि हम अपने एनवायरनमेंट को पूरे तरीके से गंद करने में लगे हुए हैं, डिस्ट्रॉय करने में लगे हैं। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो, तो आज के टाइम पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने एनवायरनमेंट को सेव करें, चीज़ों को बर्बाद ना करें। जिसकी कितनी नीड है वो सारा कुछ आज आप देखोगे। जानवरों को भी बचाना है क्योंकि सबको पता है स्पीसीज कितनी ज़्यादा कम हो रही है, तो कैसे आप प्रोटेक्ट कर सकते हो, कैसे कंजर्व कर सकते हो, वो सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। हंड्रेड परसेंट बार बार आता है। यूनिट टेन है आपका Gandhian way of life alternative, आपका है लास्ट चैप्टर, यानी कि यूनिट ट्वेंटी फाइव आपका ये लास्ट है। हर बार नहीं आता, कभी-कभी आता है, लेकिन अगर ये आया तो देखो यही आएगा। गांधी जी की बात चल रही है तो नो डाउट आपके गांधी जी ने और आपके नेहरू ने आपके इस डेवलपमेंट के विकास के लिए बात बोली है। गांधी जी की बुक आपको सभी को पता है, आपकी है हिंद स्वराज। तो हिंद स्वराज के अंदर इन्होंने मॉडर्न डेवलपमेंट के बारे में, आधुनिक विकास के बारे में इन्होंने यहाँ पर बात करी है। इनके अकॉर्डिंगली जो ये चाहते हैं, यह बताया है इन्होंने कि आज की जो यहाँ पे हम लोग हैं वो किस पे बेस्ड है, विलेज पे बेस्ड है, ठीक है, गांव पर। बाद में तब गांव से ये किस पे होगा, हम किस पे बेस्ड हुए, आपके शहर यानी सिटी बेस पर। तो ये विलेज बेस पर पूरे सपोर्ट थे, लेकिन सिटी के बेस पर हैं, इसके ये अगेंस्ट रहे थे गांधी जी, ठीक है। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर मानना है। गांधी जी ने यहाँ पर क्या बिलीव किया कि इंडस्ट्री देखो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो देखो इस चैप्टर से एक तो या तो ये पूछेगा, या तो आपसे कभी-कभी क्या पूछ लेगा, चिपको मूवमेंट, ठीक है, चिपको आंदोलन ही ज़्यादातर ये लोग पूछ लेते हैं। तो आप लोगों को यही सारी चीज़ें करनी है। आप अगर देखोगे ये जितने भी चैप्टर्स आप ये हिंदी वाले स्टूडेंट आप सभी देख सकते हो, यूनिट मैंने आप सभी को बता दिया है, ठीक है। आप अगर देखोगे तो ये सारी की सारी, ये आप नेक्स्ट प्रीवियस ईयर भी देखोगे ना, देखो यूनिट सेकंड है, इसमें भी वही चीज़ लिखनी है जो भी मैंने आपको हिमालय प्लेट्यू प्लेन के बारे में बताया, वही सारी डिटेल में आपको बताना है, ठीक है। तो ये सब कुछ इस तरीके से MHI 08 में आप लोग अपने कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे, इसको ले क्वेश्चन पेपर को भी मैं आपको बताती हूँ कि इसमें और कौन-कौन से चैप्टर में आप क्या-क्या लिख सकते हैं। हम सभी आपके देख रहे हो कि अभी दिसंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करूँ, जून का मैं कर चुकी हूँ। देखो दिसंबर 2017 का भी ये मैंने आपको बोला है कि ये आपको यूनिट टू इसमें करना है, ठीक है। यूनिट टू में अभी आपको हिमालय, आपका प्लेन, आपके प्लेट्यू यानी मैदान, आपका हिमालय पठारों के बारे में आपको इसके अंदर करना है, जो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। आगे देखो सेकंड क्वेश्चन है, write a note on the regional expansion of early agriculture in the subcontinent.
तो ये चैप्टर मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, यूनिट सेवन है आप सभी का, ओरिजिन ऑफ एग्रीकल्चर। जब से आपकी खेती की शुरुआत होती है, उसकी उत्पत्ति होती है, उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है इस वाले क्वेश्चन के अंदर। जैसे कि आपको बताना है कि खेती की शुरुआत कब और कहाँ हुई थी। हमें भी पता है कि सबसे पहले जो खेती के एविडेंस आपको मिलते हैं वो मेहरगढ़ में मिला था, ये आपको बताना है। जहाँ पर हमने देखा था सबसे पहले आपके गेहूं और आपके जौ उगाए गए थे, वीट और बार्ले, ये तो पहले आपके फर्स्ट ऐसे क्रॉप है जिसकी खेती की गई थी, इसकी शुरुआत हुई थी। फिर हमने देखा कि आपकी खेती की जब शुरुआत हुई थी तो यहाँ पर आपके लोगों ने बर्तन यानी पोटली बनानी शुरू करी थी, ठीक है। और जब आपने अनाज उगाना शुरू कर रहे हो तो उसको स्टोरेज के लिए भी कहीं तो स्टोर करोगे, तो आपको आपके हड़प्पा के टाइम पर ग्रेनरीज हमें देखने को मिलती हैं। तो आपके हड़प्पा और मोहनजोदारो में हमें देखने को मिलता है कि ग्रेनरीज बनाई गई थी जो पकी हुई ईंटों यानी कि बेक्ड ब्रिक्स की थी। ये सारा कुछ आपको इस वाले चैप्टर के अंदर लिखना है। और इस समय जब आपकी खेती की शुरुआत हुई थी तो क्या-क्या बदलाव आते हैं ये सब कुछ आप लिखोगे कि अब लोग परमानेंट सेटल स्थायी बंदोबस्त रहते हैं, यानी क्योंकि पहला खाना बदोशी लोग थे तो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते थे, घूमते रहते थे। लेकिन अब क्या है, आप दूसरी जगह से तीसरी जगह घूमते रहते हो, ठीक है। लेकिन अब एग्रीकल्चर करने के लिए आपको एक जगह रहना ही पड़ेगा, ये सारा कुछ आपको बताना है। फिर हम देखेंगे कि आपको जैसे कि आपने लिखा कि आपके मेहरगढ़ बलूचिस्तान में यानी पाकिस्तान में आपको ये देखने को मिलेगा। इसके बाद वीट और बार्ले मैंने आपको बताया, धीरे धीरे आपको फिर मैंने बताया कि सीरियल्स की भी यहाँ उगाने शुरू कर दिया था। खेती की वजह से हमने देखा कि जानवरों को भी पालतू बनाया गया था। स्टार्टिंग के तीन आपको पता ही है कि काऊ हुए यानी कि आपकी कैटल्स हुई, गोट हुए, शिप हुए, इन सबको यहाँ पर पालतू बनाया गया। और धीरे धीरे इन लोगों ने राइस यानी चावल की भी खेती करने लगे। फिर आपके मटर हुए यानी कि पीस हुए, इन सब की यहाँ पर खेती की शुरुआत हुई। और जैसी भी हर जगह की जैसा भी क्लाइमेट आपको देखने को मिलता है उसके अकॉर्डिंगली, क्योंकि सीजनल आपके क्रॉप्स उगाए जाते हैं, ये सारी चीज़ें भी आपको अच्छे खासे तरीके से पता है। तो ये सारा कुछ आपको इस वाले चैप्टर के अंदर लिखना है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये भी आपके दिसंबर 2022 के एग्जाम में ही आया था। You unit six से आप सभी का, मैंने आपको पहले ही बोलता खाना बदोशी यानी पशुपालन खाना बदोश के बारे में आपको लिखना है। इसका कैसा रिलेशनशिप है आपकी प्रकृति आपके नेचर की तरफ से, ये आपको इसके अंदर बताना है। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि यहाँ से आपका कई बार क्वेश्चन आ चुका है और आप MHI 01 में इस चैप्टर को पढ़ चुके हो, तो वही सारा कुछ आपको यहाँ लिखना है, बस नेचर को यहाँ पे इंक्लूड करना है। हमने देखा था ये आपका बीसोलिथिक यानी मध्य पाषाण काल का समय है, जब इस समय के लोग आपके नोमैडिक पेस्टोरलिज्म पशुपालन खाना बदोशी लोग थे। जब आपने जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया इस फेज में, तो अब आपका काम क्या है कि आप अपने जानवरों के खाना भी ढूंढोगे, तो उसके सर्च के लिए आप जगह, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, माइग्रेट करते थे। ये सारा कुछ आपको लिखना है, उसे ही हम खाना बदोशी लोग कहते हैं। ये वो टाइम है जब आपने लोग आपने अपने जानवरों को डोमेस्टिकेशन पालतू बनाना शुरू किया था, जिसमें से हमें सबसे पहले पता है कि आपके डॉग को सबसे पहले पालतू बनाया गया था हंटिंग और गैदरिंग के पर्पस के लिए। और दूसरा हमें पता है, आपको भी मैंने बताया कि आपकी भेड़ हुए यानी शिप हुए, आपकी बकरी यानी कि गोट, आपके कैटल्स यानी मवेशियाँ, इन सबको भी डोमेस्टिकेट किया गया आपके एग्रीकल्चर के पर्पस से। इनसे आपके मिल्क प्रोडक्ट, यहाँ पे मिल्क भी मिलेगा, चाहे आपकी वूल मिलते हैं, इन सब के पर्पस से इन सारे जानवर को यहाँ पे डोमेस्टिकेट किया गया था। आपको इसके अंदर एक नाम याद रखना है जो कि है आपके रोमिला थापड़। रोमिला थापड़ ने क्या कहा था कि यहाँ पर कुछ आपके खानाबदोशी जो लोग हैं, नोमैडिक पीपल हैं, वो आपके फार्मिंग यानी किसानों में चेंज हो जाते हैं, लेकिन कुछ लोग पेस्ट्रोलिज्म यानी कि आपके पशुपालन खानाबदोशी रहते हैं, यानी कुछ जो है अभी भी वही माइग्रेट करते हैं सेम एज एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन कुछ क्या होता है एक जगह सेटल हो जाते हैं क्योंकि अब वो लोग खेती करने जा रहे होते हैं। ठीक है, तो ये सारा कुछ आपको इसमें लिखना है और आपने कौन से जानवर को पालतू बनाया, किस काम के लिए बनाया। और जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर कुछ जो आपके पेस्टोरलिज्म, नोमैडिज्म और कुछ आपके फार्मर किसान बन जाते हैं, तो ये दोनों एक दूसरे बेनिफिट भी उठाते हैं। तो कोई उसको अगर अनाज देगा, लाइक मीट दोगे आप और वुल लेगा, लेदर लेगा, तो उसके बदले में वो उससे एग्रीकल्चर यानी वो जो भी अनाज उगा रहा है वो उससे रिटर्न में लेते थे। यानी कि जो भी किसान जो भी अब एग्रीकल्चर का काम कर रहे हैं वो पशुपालन खाना बदोश की मदद करता था और पशुपालन खाना बदोश भी आपके एग्रीकल्चर के लोगों की हेल्प करते थे। तो दोनों का एक दूसरे से यहाँ पर रिलेशन था। नेचर का आप देख ही रहे हो, आपके एनिमल्स हुए, आपके प्लांट्स हुआ, आपका फॉरेस्ट हुआ, कुछ भी हुआ, सबके सब प्रकृति में ही आते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका pattern of agriculture in Indus valley civilization. Sindhu घाटी की सभ्यता का एग्रीकल्चर का पैटर्न क्या था ये आपको बताना है। तो ये यूनिट अगर आप देखोगे तो ये आपका है यूनिट एट। ठीक है, आपके यूनिट एट का नाम है रिवर वैली सिविलाइजेशन। तो रिवर आप समझ ही गए, जब से आपसे लोग सभ्यता बनती है तो सभ्यता रिवर यानी इंदस मैंने आपको बता ही दिया। तो इस समय का वो फेज है कि इस समय के लोग एग्रीकल्चर का क्या क्या से और काम करते थे, वो सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। तो इंदस वैली की सिविलाइजेशन के समय पर आपको पता है कि हमने देखा कि इन सबने खेती की शुरुआत में अपने कौन से उपकरण, ब्रोंज यानी कांस्य का हथियार यूज़ किया था अपनी खेती करने के लिए। ठीक है, ये सारा कुछ आपको बताना है। हमें यहाँ पर बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल साइट्स भी देखने को मिलती है, जैसे आपके बनावली हुआ, कालीबंगा हुआ, सोरतुगाई हुआ, ये सब जगह हमें देखने को मिलती है कि यहाँ पर बहुत सारे साइट्स एग्रीकल्चर के टूल्स हमें इन सारे जगहों पर मिलते हैं। जैसे कालीबंगा में हमें एविडेंस मिलता है कि प्लो यानी आपके हल्के कि हाँ प्लो और आपके ऑक्स का यूज़ किया जाता है, इस चीज़ का एविडेंस आपके कालीबंगा में किया जाता है। ये सारा कुछ आपको यहाँ पर करना है। ठीक है, आपके बालाकोट में आपके मिलेट हुआ, चाहे आपके रागी हुआ, ये सारा फसलें इन लोगों ने उगाई थी, ये आपको इसके अंदर बताना है। लोथल का आपको पता ही है कि आपको पैडी हस्क जो है वो लोथल और रंगपुर में इस चीज़ के एविडेंस मिलते हैं। तो कौन सी साइट में कौन सी फसल किस चीज़ का एविडेंस आपको मिलता है वो सारा कुछ बताओगे। आपके मेहरगढ़ आपको साइट आपको पता है, सबसे पहली साइट वही जहाँ पर आपके वीट और बार्ले उगाया गया था, इसके एविडेंस हमें मिले थे। दूसरा अगर मैं बात करूं, फिर हमने देखा एग्रीकल्चर की शुरुआत के लिए हमें बर्तन भी मिले हैं, पोट्री भी बनाए गए थे। अब जो पोट्री बनेंगे इसमें आप देखोगे ये लोग डेकोरेट करेंगे, उसको कलर करेंगे, ठीक है। तो ये सारा कुछ इसमें आपको लिखना है जो आप पहले से पढ़कर आ चुके हो। और साथ ही साथ इस समय के जो लोग हैं सिंधु घाटी की सभ्यता यानी इंदस रिवर के बाद जाके सेटल हुए थे, क्योंकि ये सारे के सारे भी आपके एग्रीकल्चर का काम करते हैं, ठीक है। इस समय पर भी ज़्यादा अच्छा तो नहीं, लेकिन हाँ कुछ अच्छा खासा इरिगेशन फैसिलिटीज़ आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। और इसके अलावा इन लोगों ने आपके डेट्स हुए, आपके पाल्म हुए या फिर आपके पीस हुए, इन सब की भी खेती करनी इन लोगों ने शुरू की थी। ये सारा कुछ आपको बताना है। वीट और बार्ले सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेन क्रॉप फसल थी आपके लोगों की जो इन लोगों ने उगाया था। बार्ले की अगर हम बात करें, बार्ले का एविडेंस आपको जैसे कि नाम याद करने पड़ेंगे, ईरान में इसका एविडेंस मिलता है, आपके नॉर्थ अफगानिस्तान में इसका एविडेंस मिलता है। वाटरमेलन भी हमें देखने को मिलता है, यानी कि आपका तरबूज, तो वाटरमेलन की खेती भी होती है, इसका एविडेंस आपको हड़प्पा से मिलता है। तो आपको ये सारी चीज़ यहाँ पर लिखनी है, क्योंकि ये आपसे एग्रीकल्चर का पैटर्न पूछ रहा है इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर। शुगर केन यानी गन्ना भी फाउंड होता है, ये भी आपको लिखना है। कॉटन आपको पता है फर्स्ट टाइम इसी समय उगाया गया था, तो ये भी आपको लिखना है। सील्स भी आपको इंडस वैली सिविलाइजेशंस की जो सील्स हैं वो आपको मेसोपोटामिया में देखने को मिलती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो टिलिंग लैंड भी हमें कालीबंगा में देखने को मिलता है। ये सारा कुछ आपको इस चैप्टर के अंदर लिखना है, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे। Again human dependence on forest resource during pre colonial period है, यानी कि ये जो आपका कॉलोनियल पीरियड का फॉरेस्ट वाला चैप्टर था यूनिट ट्वेंटी, वो करना। अभी पीछे मैंने आपको प्री कॉलोनियल और कॉलोनियल फेज दोनों ही पढ़ाया है फॉरेस्ट का, दोबारा से देख लेना, तो उसमें क्या लिखना है वो आप लोग कर लेना। इस तरीके से आता है, मैंने आपको दिखा दिया। देखो question number six water management, ये भी देखो प्री कॉलोनियल से कॉलोनियल, यानी कि यूनिट ट्वेंटी वन आपसे पूछा गया है, ठीक है। वाटर का ही आया है लेकिन कॉलोनियल का आया है। वाटर का इससे पहले मैंने आप लोगों को कराया दिया है, लेकिन अगर इस वाले चैप्टर की कॉलोनियल की बात है तो चलो इसमें भी मैं आपको बता देती हूँ। इसमें आपको क्या करना है, सेम एज तो पहले तो यही बताओगे कि वाटर आपके अर्थ पे कितना परसेंट है कितना नहीं, ये सारा कुछ इसके अंदर लिख लोगे। इतना लिखने के बाद आपको बताना है।
कि हम जो इस समय वाटर यूज़ करते हैं दो तरीके का होता है, एक आपका सरफेस वाटर होता है और एक आपका ग्राउंड वाटर होता है। सभी को इस बारे में बहुत अच्छे खासे तरीके से पता है। तो जो आपका सरफेस वाटर में अगर मैं बात करूँ क्या क्या चीज़ें आती हैं सरफेस वाटर में, आपको सभी पता है, जिसमें आपके रिवर्स आती हैं, आपके कैनाल्स आते हैं, ठीक है, आपके टैंक्स आते हैं, आपके पॉन्ड यानी नदी आती है, नहरें आती हैं, टैंक्स आते हैं, आपके तालाब आते हैं, ये सारे सरफेस वाटर होता है। ग्राउंड वाटर जो ज़मीन में पानी आता है ना, वो उसकी बात कर रहे हैं। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है, ठीक है। ड्रिंकिंग वाटर, आज जो हम पीने का पानी पीते हैं वो ग्राउंड वाटर से ही आता है, ये आपको पता है। इसके बाद आपको देशों के नाम, स्टेट के नाम लिखने हैं। जैसे यूपी में हमें सबसे ज़्यादा आपके कैनाल्स और आपकी रिवर्स देखने को मिलती हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश में आपके टैंक्स, आपके पॉन्ड्स मिलते हैं, ठीक है, ये याद रखना है। आपके कर्नाटक में भी टैंक्स और पॉन्ड्स आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं। आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, ये सभी जगह कुछ ना कुछ बना ही हुआ है। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना है। ये वाला यूनिट 21 के अंदर है। पानी के बारे में यहाँ पे ये बताया कि आज आप पानी को भी पॉल्यूट करते हो, क्योंकि ये वो फेज़ होता है जब से हमारी फेज इंडस्ट्री आती है, तो इंडस्ट्री आएगी तो यहाँ पर जिसका जितना भी डर्ट होगा वो सारा का सारा वाटर में ही जाएगा, जिससे हमारा वाटर पॉल्यूट भी होगा। तो ये सारी प्रॉब्लम आज के टाइम पर हमें फेस करनी पड़ती है। तो ये सारा कुछ आपको यहाँ लिखना है। पानी को कैसे कंजर्व कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बनाई गई थी, बहुत सारे प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाए गए थे। जैसे कि आपने पढ़ा होगा, आपका एक आया था मल्टीपर्पस आपका रिवर वैली डेवलपमेंट। तो ये आपको ना नाम याद करने होंगे। 1930 में ये प्रोजेक्ट आया था जिसमें यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया गया था आपके वाटर रिसोर्स पे, ठीक है। ये फाइनली इम्प्लीमेंट लागू कर दिया गया था, क्योंकि अगर आप कोई काम कर रहे हो तो यहाँ पर आप पानी को सेव कैसे करना है, बचाना कैसे, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हो, ये सारा कुछ आपका यहाँ पर लिखा हुआ है इस वाले चैप्टर के अंदर, ये कर सकते हैं। चलिए आगे चलेंगे। नेक्स्ट है देखो आपके वाटर रिसोर्सेज से रिलेटेड। वाटर रिसोर्सेज मैंने जस्ट आपको पढ़ा दिया, इसको कर लेना। Critically evaluate silent feature of deep ecology. देखो ये डीप इकोलॉजी ना यूनिट 22 है, आपके बायोडाइवर्सिटी से पहले का टाइम है, इसको आप लोग कर लेना। यहाँ पे ट्वेंटी तो टेन मार्क्स में आपको देखने को मिलेगा। गांधीयन की फिलॉसफी मैं अभी पीछे आपको बता ही चुकी हूँ। बायोडाइवर्सिटी तो मैं दस बार अभी पीछे बता चुकी हूँ, आपके में भी आएगा, चाहे आप जून के एग्जाम के स्टूडेंट्स हैं या दिसंबर के, कोई भी वो नहीं है, सब कुछ यही आएगा, बड़ा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन आपके सामने, चीज़ें क्लियर हो ही गई। हिंदी वाले स्टूडेंट आप सभी यहाँ पर देख सकते हो। MHI 08 tough नहीं है, आप लोग ईजिली से कर सकते हो। चलो मैं जून 2018 का पेपर दिखाती हूँ। पहला यूनिट ही है आपका relationship between nature and human being over the period. तो यूनिट वन है, अभी मैंने आपको बताया दिया कि कैसे आपके इंसान नेचर प्रकृति पे डिपेंड है। दूसरा चैप्टर लैंडस्केप ऑफ इंडिया, ये देखो बार बार आता है तो इसको करके जाइएगा। ये है इन्वायरमेंटल वेरिएशन।
ये आपका यूनिट थर्ड है, इसको करके जाना, पढ़ के जाना, इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो भी चीज़ें वो सारा कुछ। नेक्स्ट देखो pattern of consumption of water और विंड एनर्जी, आपको बताना है कैसे आप पानी को कंजर्व करते हो, सेव करते हो, विंड एनर्जी को, उसके बारे में बताना है। एगेरियन वाला देखो आपका फॉरेस्ट रिसोर्सेज पे है, ये जो पहला यूनिट थर्टीन है ना वो वाला फॉरेस्ट आपसे पूछा है, जो कुछ पढ़ा है वही कुछ लिखना है। अगेन नोमैडिक पेस्टोरलिज्म यूनिट सिक्स आया है, इस बार भी आया था, आप में भी आ सकता है, तो ये बहुत ईजी सा है, आप लोग इसको कर सकते हो। कोलोनियलिज्म का एक्सप्लॉयटेशन ये हर बार नहीं आता, लेकिन इसको पढ़ लेना। देखो बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता कितनी बार आया है, इस बार भी आया हुआ है, आप में भी आएगा। ये यूनिट फाइव ऑल्टरनेटिव मैंने अभी पढ़ा दिया है, इसको आप लोग कर लेना। ऊपर इसके बारे में बताया था, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की किताब लिखी थी, वो सारा कुछ। देखो डीप इकोलॉजी ये ना यूनिट ट्वेंटी टू है, इसको आप लोग पढ़ लेना। रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज इस बार आया था तो आपके में आने के शायद चांसेस कम है, लेकिन हमें भी एक आ जाए। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो होते हैं, आपको भी पता है, जो चीज़ आप रिन्यू नहीं कर सकते, दोबारा से हम उसको नहीं बना सकते, ये लिमिटेड होते हैं। लाइक आपके कोल, पेट्रोलियम, आपको भी पता है लिमिटेड है, इसीलिए हम इसको दोबारा रिन्यू नहीं कर सकते। रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो होते हैं जो आप लोग दोबारा से रिन्यू कर सकते हो, दोबारा से बना सकते हो। तो ये यूनिट फोर के अंदर आते हैं, इसको ज़रूर करके जाना। यहाँ से आपको टेन नहीं तो ट्वेंटी मार्क्स का रिसोर्सेज संसाधन आपसे पूछा ही जाएगा कि रिसोर्सेज कौन सी चीज़ रिन्यू कर सकते हो, दोबारा बना सकते हो, कौन सी चीज़ नहीं बना सकते, ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है। ठीक है, जून दो हज़ार अट्ठारह का आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया। अब आगे चलते हैं, मैं आपको डायरेक्टली अब जून दो हज़ार बाईस का दिखाती हूँ। ठीक है, दिसंबर दो हज़ार बाईस का मैं ऑलरेडी डिस्कस करा चुकी हूँ, जिन्होंने नहीं देखा है जा कर के ज़रूर देखिएगा, मैं यही कहूँगी आप सभी से। चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ फरवरी दो हज़ार इक्कीस का है, चलो जनवरी दो हज़ार इक्कीस का दिखाती हूँ मैं आपको, दिसंबर से दिखाती हूँ। ये रहा जून दो हज़ार इक्कीस का यहाँ पर हो गया, इतना ठीक है, ये तो आप लोग सारा देख लेना, सेम ही चीज़ है, कुछ नया नहीं है। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का देख लो, जो पढ़ा है वही आया है, दोबारा से देख लो। Write a note on the writing of the environment history of India during colonial period. तो उपनिवेश पीरियड यहाँ पर है, उपनिवेश का समय जहाँ पर आपको इन्वायरमेंट हिस्ट्री के बारे में बताना है। यूनिट एटीन है आपका, इसको कर लेना। ठीक है, हंटिंग और गैदरिंग की कम्युनिटी आपसे पूछी है, जो कि आपका यूनिट फाइव है, हंटिंग गैदरिंग। जब इस समय ये वाला फेज है आपका पूरा पाषाण काल यानी पैलियोथिक पीरियड का, जिस समय लोग हंटिंग और गैदरिंग का काम करते थे। एम एच आई वन का यूनिट वन सभी को याद होगा कि इस समय लोग पूरे के पूरे शिकार का काम करते थे, कौन से जानवरों का शिकार करते थे। इस समय का जो टूल्स होता था जिसको आप क्वाटिस टूल के नाम पे जानते हो, इस समय के लोग पूरे के पूरे आपके नेचर पे डिपेंड होते हैं। ठीक है, क्योंकि जंगलों में रहते हो, जंगलों की चीज़ें खाते हो, फ्रूट्स खाते हो, वेजिटेबल खाते हो।
जानवरों का शिकार करते हो, ठीक है। बोन्स, यहाँ पर आपको बोन्स के भी टूल्स देखने को मिलते हैं, वो सारा कुछ आपको इस चैप्टर में देखने को मिलेगा जो मैंने ऑलरेडी पढ़ाया और आप लोगों को इसके बारे में नॉलेज है। वरना आप एम एच आई वन का जीरो वन का फर्स्ट यूनिट चेक कर सकते हो। अभी मैंने रिसेंटली में उसको पढ़ा है, एम एच आई वन की playlist चेक करोगे, डिटेल में करा है कैसे क्या लिखना है, वहाँ से कर सकते हो। तो हंटिंग और गैदरिंग में आपने देखा कि इस समय के लोग, मैंने आपको बताया था, टेम्पररी सेटलमेंट होते हैं, यानी अस्थायी रहते हैं। ये लोग गुफाओं में रहते हैं, खुली हवाओं में रहते हैं, रॉक शेल्टर में रहते हैं। इस तरीके से इनका रहने का तरीका था। एक जगह ये कभी भी नहीं रहते, सीजनल मूवमेंट, मौसम के हिसाब से इधर से उधर ही जाते रहते हैं। ये सारा कुछ आपको इस वाले क्वेश्चन में लिखना है, ठीक। चलिए question number third, nomadic pastoralism, दोबारा से देखो ये आया, इस बार भी आया था तो इसको कर सकते हैं। आगे देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन में एग्रीकल्चर की कंडीशन, एनवायरनमेंट कैसा था, ये कर लेना। यूनिट एट है, अभी मैंने आपको पढ़ाया ही है, ठीक है। आगे चलो, एनर्जी रिसोर्सेज आपका पैटर्न है, देखो एनर्जी रिसोर्सेज आपका यूनिट इलेवन है। चलो इसके बारे में थोड़ा बहुत मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि ये थोड़ा बहुत आपके लिए नया होगा। एनर्जी रिसोर्सेज आप सोचते होगे ना हिस्ट्री में इसकी क्या ज़रूरत है भाई, लेकिन बहुत बड़ी ज़रूरत है। यहाँ पर आप देखो कि आप जब कोई भी काम करते हो तो बिना एनर्जी के तो हम यहाँ कर नहीं सकते हैं, ताकत की ज़रूरत तो बिल्कुल की बिल्कुल पड़ेगी। तो एनर्जी रिसोर्सेज में यहाँ पर क्या है, क्योंकि आपके लोग जैसे जैसे आप काम करोगे, चाहे हंटिंग गैदरिंग का कर रहे हो, एग्रीकल्चर का कर रहे हो, तो फिजिकल एनर्जी आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो पहला आपका क्या है, फिजिकल एनर्जी है, तो यूज़ तो करते हो। दूसरा आपका एनिमेट, क्योंकि आप जानवरों का भी तो यूज़ कर रहे हो, वो भी तो आपकी एनर्जी, क्योंकि वो भी आपकी ज़मीन को खोदने का काम करते हैं, ठीक है, वो भी आपके लोड को कैरी करने का काम करते हैं। तो ये सारी पावर एनिमेट में आती है। नेचर एनर्जी होती है, नेचुरल आपकी प्रकृति की एनर्जी कैसे हुई, क्योंकि आप लोग क्या कर रहे हो, जब आपने यहाँ पे फायर का यूज़ करना सीखा, नवपाषाण काल का समय था जब हमने यहाँ पे फायर का आविष्कार तो बेशक पुरापाषाण काल के समय पर हो गया था, लेकिन इसका यूज़ करना नवपाषाण काल के टाइम पर हुआ था। तो यहाँ पर ये सारा कुछ आपको लिखना है। इरिगेशन के पर्पज़ से वाटर की सिंचाई के लिए बहुत सारे काम हुए थे। लकड़ियाँ ढोनी पड़ती हैं, क्योंकि अब आप लकड़ियाँ काटोगे, पेड़ काटोगे, वुड लेकर के जाओगे, तो यहाँ पर मेहनत तो लगेगी। ये सारा कुछ बताना है, क्योंकि फिर हमने देखा था कि आप आर्टिफिशियल वाटर की नीड है, आप डैम्स बनाओगे, वेल्स बनाओगे, आप पॉइंट्स बनाओगे, है ना, रिवर्स, तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हम हमेशा नेचर पे डिपेंड नहीं रह सकते। तो ये सारा कुछ आपको यहाँ पर लिखना है। और इसलिए एनर्जी का ये है कि हमारी एनर्जी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बिना एनर्जी के तो आप काम भी नहीं कर सकते ना। तो ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है, ये टाइप याद रखना है, इसी को सॉल्व करना है, ज़्यादा कुछ नहीं। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन अभी मैंने पीछे आपको बता दिया। पोस्ट कॉलोनियल और कॉलोनियल पीरियड का इन्वायरमेंटल एजेंडा आपसे पूछा है, ये भी आपके यूनिट नाइनटीन है, ठीक है, कभी कभी ये आता है, तो यूनिट 19 ये आप लोग कर लेना। वाटर मैनेजमेंट जस्ट मैं आपको डिस्कस करा चुकी हूँ। अगर इन्वायरमेंटल एजेंडा की मैं बात करूँ, अभी आप सबको ये होगा कि चलो मैं आपको हिंट दे देती हूँ या थोड़ा बहुत बता देती हूँ कि अगर ये आएगा तो क्या कर सकते हो। इन्वायरमेंटल एजेंडा में आपको कॉलोनियल और पोस्ट कॉलोनियल पीरियड की, यानी जब आपका Modern History और जब आपका भारत आज़ाद हो गया था ना 1947 में, उसके बारे के यहाँ पर बातें बतानी है। तो आपके अंग्रेज आए थे, तो अंग्रेज़ों ने आपके भारत पे रूल किया था और उन्होंने पॉलिसीज़ चलाई थी, जैसे कि मैंने आपको बताया ना फॉरेस्ट की पॉलिसी चलाई थी। ये सारा कुछ आपको बताना है। इनके अकॉर्डिंगली अब ब्रिटिशर्स आपके पूरे नेचर का यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, उसका एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, तो ये सारा कुछ आपको इसके अंदर बताना है। और उसके लिए यहाँ पर पोस्ट कॉलोनियल के पीरियड में बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है, जैसे कि इंग्लैंड में आपका कौन सा ओक फॉरेस्ट बहुत ही ज़्यादा फेमस था। ये इंडियन फॉरेस्ट को मैंने बताया कि आपके ब्रिटिशर्स बहुत तेज़ी से एक्सप्लॉइट कर रहे थे। ये सारा कुछ आपको इस वाले में लिखना है। नाइनटीन सेंचुरी में याद होगा मैंने आपको बताया था कि आपके जो ब्रिटिशर्स हैं रेलवे बनाना है, तो रेलवे ट्रैक बनाने के लिए उनको लकड़ियों की नीड थी, तो यहाँ पर उन्होंने तभी ये पॉलिसी चलाई थी, एक कानून बना दिया था कि जितने भी जंगल में लोग रहते हैं आपके ट्राइबल ग्रुप्स के लोग भी उसको यूज़ नहीं कर सकते थे बिना आपके अंग्रेज से पूछे हुए। सिर्फ अंग्रेज ही, सोचो आप ही के घर से आपको निकाल दिया गया और आपके घर से आपको क्या चीज़ें चाहिए क्या नहीं, वो भी अब आपको ब्रिटिशर से पूछ कर यूज़ कर सकते हो, अपने परमिशन से नहीं। तो ये सारा कुछ आपको इस वाले चैप्टर के अंदर बताना है, ठीक है, जो आपने पहले भी पढ़ा था और एम एच आई 5 में ये सारी चीज़ें आपकी ऑलरेडी थी। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये कभी-कभी आता है। यूनिट 22 कर लो, सोशल इकोलॉजी और इको सोशलिज्म और इको फेमिनिस्ट और डीप इकोलॉजी, ये तीन है जो आपके यूनिट 22 से कुछ भी लेकिन आएगा ज़रूर। गांधी का मैंने आपको बता दिया, नॉन इंडस्ट्रियल मॉडल बताना है आपको, इसको कर लेना, ये भी हर बार नहीं आता है, ठीक है। चलो अब आपको मैं लास्ट क्वेश्चन पेपर और दिखा देती हूँ, जून 2022 का, दिसंबर 2022 का मैं ऑलरेडी डिस्कस करा चुकी हूँ। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा प्लेलिस्ट में जाकर चेकआउट करो, उसमें सारे क्वेश्चन हैं। देखो जून 2022 में ये क्वेश्चन पेपर आपके काम आएगा, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट जून वाले हैं ना, तो जून वाला ज़्यादा काम आता है आपको। देखो नेचर ऑफ राइटिंग और इन्वायरमेंटल हिस्ट्री पूछा है कॉलोनियल पीरियड का, ठीक है। दूसरा देखो आपका पेस्ट्रोलिज्म पशुपालन पूछा है unit 6। Critically examine the interaction between human और फॉरेस्ट, तो ये भी जंगल वाला कर लिया है, कंफ्यूज नहीं होना है, वही आपका 12 और 13 फॉरेस्ट और वाटर रिसोर्स तो देखो आएगा ही। आपको मिनरल्स पूछा है, ये आपके इसी ब्लॉक के अंदर है, मिनरल्स और मेटल वाला चैप्टर है। इस बार ये देखो आया था, अगर मैं आपसे बताऊं तो।
यूनिट 14 है, मिनरल्स कौन कौन से यूज़ करे गए, इस बार ये आया था तो आपके मन शायद ना भी आए, तो आपने देखा जून और दिसंबर के 2022 क्वेश्चन पेपर में क्या क्या रिपीट हुआ है, ये भी रिपीट हुआ है, ये भी रिपीट हुआ है, ये भी रिपीट हुआ है, ठीक है, ये चीज़ें पूछी गई हैं। आगे देखो, फिर आपको बताना है इस बार के एग्जाम में देखो रिन्यूएबल रिसोर्सेज मैंने आपको बता दी, जो चीज़ें आप रिन्यू कर सकते हो, दोबारा बना सकते हो। इरिगेशन पैटर्न कैसा था अर्ली मेडिएवल के टाइम पर, ये आपको बताना है। यही आपका यूनिट 8 है। आपका अर्ली स्टेट के बारे में बताना है, कैसे आपका राज्य बना, ठीक है, कैसे हम शहर, गांव से शहर की तरफ बढ़े, उसकी उस समय की खेती कैसी थी, ये आपको सारा बताना है जो हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ पॉपुलर और क्लासिकल ट्रेडिशन, इन्वायरमेंटल रिप्रेजेंटेशन, ये जो है आपके यूनिट 15 में, ये हर बार नहीं आता, कभी-कभी आता है, तो आप इसको पढ़ के जा सकते हैं। ये देखो importance of water natural resources U 12, ये देखो एक्स सीतू और इन सीतू भी ज़रूर आता है, ये भी आपके यूनिट 23 से है। या तो ये बायोडाइवर्सिटी आपसे पूछेगा या तो ये आपसे एक्स सीतू और इन सीतू पूछता है, ठीक है। इस बार एक्स सीतू इन सीतू नहीं आया था, 100% आपके में जून वाले एग्जाम में ही आने के पूरे चांसेस हैं, तो एक्स सीतू इन सीतू भी आपको पढ़ के जाना है। तो एक्स सीतू इन सीतू क्या होता है ना कि आपकी चीज़ों को बनाया गया है, जैसे कि आपने नेशनल पार्क्स बनाए, चिड़ियाघर बनाए ना, जू बनाए, तो कैसे अपनी चीज़ों को बचाने के लिए आपने जो चीज़ें बनाई ना, एक्स मतलब जो बाहर के लिए बनाई, इन जो हमारे यहीं के लिए बनाई गई है। यूनिट 23 को क्या आप कैसे कंजर्व कर सकते हो ना, कैसे बचा सकते हो, वो आपको इसके अंदर बताना है, ठीक है। फिर ये सब कुछ दोबारा से वही आया है, चिपकू मूवमेंट मैंने आपको बता ही दिया, उसके अंदर आता है, ये भी आपके किसके लिए होता है सभी ने पढ़ा है, ज़रूर करके जाना। तो यहाँ पर आपने देखा, अगर चिपकू मूवमेंट जिन्होंने नहीं पढ़ा, चलिए उनके लिए मैं बता देती हूँ, वरना सबको लगेगा कि मैम ने तो सिर्फ बोल दिया और आगे बढ़ गए। मैं आपको बताती हूँ, मैक्सिमम सबको ज़्यादातर पता ही होगा। देखो चिपकू मूवमेंट जब आता है ना, ये आपको पता है, ये आपके खेजड़ी का टी प्लांटेशन मूवमेंट चला था, कहाँ पर, आपके राजस्थान के अंदर, ठीक है, इसी को चिपकू मूवमेंट कहते हैं। धीरे धीरे ये मूवमेंट आपके उत्तराखंड में भी स्टार्ट हो गया था, कब, 1970 में। तो फॉरेस्ट एक्ट आपके ब्रिटिशर्स के द्वारा चलाया गया था नाइनटीन सेंचुरी में। फिर वही चीज़ मैंने आपको बताया, वो सारी चीज़ें आपको नाइनटीन सेंचुरी में यहाँ पर बताया गया, क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपके ब्रिटिशर्स ने जंगल में एक पॉलिसी लगा दी कि बिना इनके परमिशन के आप काम नहीं कर सकते। तो वो क्योंकि मूवमेंट चला रहे हो ना, क्योंकि आप लकड़ियों का यूज़, क्योंकि आपके अंग्रेज़ों की इसकी ज़रूरत थी, तो आपके अगर ट्राइबल ग्रुप्स ने इसका यूज़ कर लिया तो फिर ये कैसे काम कर पाएंगे, इसीलिए इन्होंने पॉलिसी लगा दी, कानून बना दिया कि आप लोग इसको यूज़ नहीं कर सकते। ये सारा कुछ आपको इसके अंदर लिखना है, ठीक है। तो ये कुछ है, सारा पढ़ने से अच्छा है स्टार्टिंग पे ज़्यादातर ध्यान दो तो आप कर लोगे, फर्स्ट ब्लॉक से कर लोगे तो आपके तो भी अच्छा स्कोर आ जाएगा। पूरा क्वेश्चन पेपर मैंने आपको दिखा दिया है, हिंदी मीडियम वालों को भी दिखा दिया। तो आप लोग क्या करो, जितने भी जून 2023 है ना, जून 2022 और दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर को अच्छे से करके जाओ।
बस आपका एग्ज़ाम ईजिली से क्रैक हो जाएगा। अगर मैं बोलूँ तो ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं है, कुछ समझ नहीं आ रहा तो देखो यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट फोर ये करके जाइए। यूनिट फाइव और यूनिट सिक्स तो ये ये तो जिन पे सर्कल है हंड्रेड परसेंट, फोर और फाइव ईजी है, हंटिंग गैदरिंग है आपका, रिन्यूएबल रिसोर्सेज ये ज़रूर करो, ये भी आता है, ठीक है। ये करने के बाद यूनिट ट्वेल्व, यूनिट थर्टीन मैंने आपसे बोला है, यूनिट ट्वेंटी और यूनिट ट्वेंटी वन ये तो चार ज़रूर करो क्योंकि फॉरेस्ट और वाटर रिसोर्स तो डन है। अगर आपने इतना भी कर लिया ना तो भी पाँच क्वेश्चन आप, आप एग्जाम में ईजिली से कर पाओगे। लेकिन इसके अलावा आपको यूनिट सेवन एट और नाइन ये बहुत आसान है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के ऊपर है, सिंधु घाटी की सभ्यता के समय खेती कैसी थी, क्या टूल्स यूज़ करें, वो सारा आपको करना है, ईजिली कर लोगे। बाकी यूनिट ट्वेंटी थ्री कर लो, बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता सफिशेंट है, सारा मत करो कि चलो ज़्यादा सारा करने में लगे रहोगे तो काम नहीं बनेगा आपका, तो बेटर है इतना भी कर लोगे ना तो पांच क्वेश्चन ईजिली से निकाल लोगे। और बेस्ट तरीके से नोट्स बनाओ, जो भी क्वेश्चन पढ़ रहे हो, जो भी टॉपिक कर रहे हो उसको अच्छे तरीके से करो। आशा करती हूँ कि मेरी इन हिंट से ही आपको एक आइडिया हो गया होगा कि आपको किस तरीके से MHI 08 में लिखना है और क्या-क्या चीज़ें लिख सकते हो। अगर डिटेल में चाहते हो तो मैंने PAID Classes बता दिया है, जहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊँगी। WhatsApp नंबर आपको नीचे मिल जाएगा, तो triple eight two one nine six nine eight zero पे WhatsApp कर सकते हैं, कॉल नहीं करना। बाकी की अपडेट आपको यहाँ मिल जाएगी। आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। इसी तरीके से मैं आगे आपको MHI 06, 9, 10 सबकी वीडियोस लेकर के आने वाली हूँ मैराथन सीरीज़। उसके लिए मेरे चैनल पे बने रहो, चैनल सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर करो। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स इस वीडियो पे अच्छा खासा रहा तो मैं बाकी की वीडियोस आपके एग्जाम आने से पहले लेकर ज़रूर आऊँगी, ठीक है। अगर आप सभी चाहते हो जो PAID Classes नहीं ले पा रहे हैं, जो नहीं कर पाते, तो किस तरीके से क्या और कैसे लिखना, जैसे मैंने आपको बताया, बाकी के सब्जेक्ट्स की भी मैं ज़रूर बताऊंगी। उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो और वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। आशा करती हूँ कि मेरी इतनी सी चीज़ें बताने से आपको कुछ तो हेल्प हुई होगी और चीज़ें क्लियर हुई होंगी, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मैराथन सीरीज़ के साथ। Thank you for watching.